हेलो बच्चों, GuruNEETi cum previous year papers for JEE Mains 2021 के इस सेशन में आपका स्वागत है। आज हम जो यूनिट नंबर 10 है, जिसमें हमने CURRENT ELECTRICITY and CAPACITANCE को कवर किया है, इसके सेकंड पार्ट को डिस्कस करेंगे। इसके फर्स्ट पार्ट में हमने क्वेश्चन नंबर 1 से 45 तक डिस्कस किए थे और इस पार्ट के अंदर हम आगे कंटिन्यू करेंगे। बेटा मेरा नाम है अंजनी कुमार उत्तम, चलिए शुरू करते हैं। Question number 46, the effective capacitance of parallel combination of two capacitors C1 and C2 is 10 microfarad. When these capacitors are individually connected to a voltage source of 1 volt, the energy stored in the capacitor C2 is 4 times that of C1. If these capacitors are connected in series, then the effective capacitance will be. ठीक है, तो काफी सिंपल सा प्यारा सा क्वेश्चन है ये। देखिए बेटा, आपको इनिशियली uh, दोनों कैपेसिटर्स को पैरेलल कॉम्बिनेशन में कंबाइन कर रखा है और उसका जो इक्विवेलेंट जो CAPACITANCE है वो दे रखा है आपको 10 माइक्रोफैरेड, राइट। तो अगर आप C1 assume कर रहे हो पहले कैपेसिटर का CAPACITANCE जो कि गिवन भी है और दूसरे का C2 है, तो C1 plus C2 parallel combination में सिंपली सम करते हैं अपन, तो C1 plus C2 जो है वो 10 माइक्रोफैरेड के इक्वल है, करेक्ट। और दूसरा इस क्वेश्चन के अंदर हिंट आपको दे रखा है कि अगर आप इंडिविजुअली 1 वोल्ट के वोल्टेज सोर्स से दोनों को कनेक्ट करते हो तो C2 में जो एनर्जी है वो C1 के कंपेरेटिवली 4 टाइम्स है। तो C2 में एनर्जी कितनी स्टोर होगी? हाफ C2 V square, ये C2 में एनर्जी स्टोर होगी। और C1 में कितनी एनर्जी स्टोर होगी? Half C1 into V square, V तो 1 वोल्ट है दोनों के केस में, ठीक है। तो ये वाली जो एनर्जी है इसका 4 टाइम्स है, इसको हमें अप्लाई करना है यहां पर, तो half V square half V square cancel out हो गया। Then we have C2 is equal to four C one, ये वाली वैल्यू मैं इस इक्वेशन में रख दूंगा, तो four C one plus C one five C one equals to ten, तो सी वन इक्वल्स टू आ गया टू, टू माइक्रोफैरेड। तो सी वन अगर टू माइक्रोफैरेड है तो उस केस में सी टू की वैल्यू भी हमारे पास आ गई, यहाँ पे रख देंगे सी वन की वैल्यू टू, तो सी टू की वैल्यू आ जाएगी एट माइक्रोफैरेड। तो दोनों का CAPACITANCE हमारे पास आ चुका है, राइट। अब इन दोनों CAPACITANCE, कैपेसिटर्स को अगर आप सीरीज में कनेक्ट करोगे तो इक्विवेलेंट CAPACITANCE के लिए फॉर्मूला क्या लगेगा? C one C two upon C one plus C two, right. C one C two upon C one plus C two, ये वैल्यू वैल्यू बेटा यहां रख देंगे अपन, तो two into eight upon two plus eight which is ten, तो ये आ जाएगा sixteen by ten, one point six microfarad. तो वन पॉइंट सिक्स माइक्रोफैरेड इसके अकॉर्डिंग फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। तो काफी सिंपल सा क्वेश्चन था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलें।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखिए, a capacitor is made of two square plates each of side A making a very small angle alpha between them as shown in the figure. The capacitance will be close to. तो ये क्वेश्चन आपको दे रखा है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ बेटा दो प्लेट्स हैं आपके पास, एक थोड़ी सी इंक्लाइन कर रखी है आपने, स्क्वायर प्लेट्स हैं, और एक फ्लैट यूँ रखी हुई है, ठीक है। और ये वाला एंगल काफी स्मॉल है जो कि आपको अल्फा गिवन है, और ये वाला जो गैप है दोनों प्लेट्स के बीच का यहाँ पर वो डी के इक्वल है, और स्क्वायर प्लेट है तो लेंथ भी ए के इक्वल होगी और जो विड्थ है वो भी ए के इक्वल है, यहाँ पर गैप डी के इक्वल है। तो आपको अप्रोक्सीमेटली बताना है कि जो CAPACITANCE जो आएगा इस कैपेसिटर का वो किसके इक्वल आएगा, इनमें हमें आंसर देखना है इसके अकॉर्डिंग, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट पेज पे चलें हम। तो ये स्ट्रक्चर है यहाँ पर, ठीक है। तो इसको सॉल्व करने के लिए अपन क्या करें, यहाँ पर बेटा मैं एक एलिमेंट कंसीडर कर लेता हूं, देखिए कुछ इस टाइप से, है ना, ठीक है। तो ऐसे कई सारे एलिमेंट बन जाएँगे यहाँ पर, कई सारे सेगमेंट आप ले सकते हो, ठीक है। यहाँ पे भी होगा इसी टाइप से, ठीक है। ऐसे कई सारे आप स्लाइस कट कर सकते हो। तो ये जितने भी कैपेसिटर बनेंगे, जैसे अब ये छोटा सा जो कैपेसिटर बन रहा है, है ना, इन दोनों प्लेट्स के बीच का ये जो कैपेसिटर जो भी बन रहा है, इसका CAPACITANCE हम कैलकुलेट करेंगे। ऐसे बहुत सारे कैपेसिटर्स होंगे बेटा, सारे के सारे पैरेलल में कनेक्टेड होंगे, क्योंकि ये वाली कॉमन है, ये वाली कॉमन है, तो ऑब्वियसली सभी कैपेसिटर जो हैं वो पैरेलल कॉम्बिनेशन में होंगे। तो इक्विवेलेंट CAPACITANCE अगर आपको निकालना है तो सिंपली आपको सम करना पड़ेगा, C one plus C two plus C three. तो ये जो हमने ये जो स्मॉल कैपेसिटर लिया है यहाँ पर, इस कैपेसिटर का CAPACITANCE अगर मैं डीसी लिख दूँ तो ऐसे बहुत सारे कैपेसिटर्स आएँगे, तो हमें उनका सम करना पड़ेगा, मतलब डीसी का इंटीग्रेशन करना पड़ेगा और आपके पास इस असेंबली के लिए CAPACITANCE आ जाएगा बेटा। तो डीसी की वैल्यू हमें निकालनी पड़ेगी। डीसी के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, डीसी इज इक्वल टू, एक तो आता है के डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट जो कि है नहीं यहाँ पर, वैक्यूम है तो वन आ जाएगा, एप्सिलॉन not into में एरिया, एरिया कितना आएगा इस प्लेट का, देखिए ये जो लेंथ है वो ए के इक्वल है, राइट, ऑलमोस्ट ए के इक्वल है, ये भी ऑलमोस्ट ए के इक्वल है। तो ए इंटू में, सॉरी, ये जो विड्थ है जो कि आपको दिख नहीं रही है इस तरफ, वो ए है, और ये जो विड्थ है ये वाली, ये मैं यहाँ से कंसीडर कर लेता हूँ। लेट से ये वाली जो डिस्टेंस है वो एक्स है, तो एक्स के क्रॉसपॉन्डिंग इसकी जो विड्थ आएगी वो हम अज्यूम कर लेते हैं डी एक्स, ये वाली। तो ये जो प्लेट आपको नजर आ रही है, ये प्लेट कुछ यूँ है बेटा, इस टाइप से प्लेट है ये। तो ये जो विड्थ है ये वाली, ये तो ए के इक्वल है, और ये जो लेंथ है वो डी एक्स के इक्वल है। तो इसका जो एरिया आएगा प्लेट का, that is A into D X, right, A into D X.
तो ये तो आ गया एप्सिलॉन not a upon में डी, डी मतलब गैप, गैप कितना आएगा यहां पर? अगर हम गैप की बात करें तो देखो ये वाली लेंथ एक्स के इक्वल है और ये एंगल वेरी वेरी स्मॉल है बेटा, तो ये जो लेंथ है वो एज ए आर्क की तरह अपन इसको डील कर सकते हैं या ट्रीट कर सकते हैं। तो arc is equal to angle into radius, radius is x, तो ये लेंथ कितनी आ जाएगी? ये आ जाएगी एंगल इंटू रेडियस मतलब अल्फा इंटू एक्स, और ये वाली लेंथ तो हमारे पास कैपिटल डी है और स्मॉल डी है ऑलरेडी, तो ये जो गैप आएगा दोनों प्लेट्स के बीच में, जो ये प्लेट्स मैंने बना रखी है ये वाली, इन दोनों प्लेट्स के बीच का जो गैप है that is D plus alpha x बेटा, राइट। तो गैप बिटवीन द प्लेट्स आ गया डी प्लस अल्फा एक्स। तो हमने इसका CAPACITANCE फाइंड आउट कर लिया इस छोटे से कैपेसिटर का। ऐसे बहुत सारे CAPACITANCE बनेंगे तो सबका सम करना पड़ेगा, इंटीग्रेट करना पड़ेगा आपको। लिमिट लगा देंगे हम x की वैल्यू यहां से जीरो टू ए तक, जीरो से ए तक ये चलेगा, ठीक है। अब इसको मैथमेटिकली सॉल्व करें तो डीसी का डी सी आ जाएगा बेटा एप्सिलॉन not a, यहां पर आप डी को बाहर ला सकते हो, डी बाहर आ जाएगा, ठीक है, या डी रखना चाहो तो अंदर भी रख सकते हो, खैर डी बाहर ले आते हैं। और ब्रैकेट में क्या बचेगा, dx, इंटीग्रेशन में dx अपॉन में one plus alpha x by d, correct, alpha x by d, और यहां जीरो टू ए तक इसको इंटीग्रेट करना है। तो c is equal to epsilon naught A by d, इसका इंटीग्रेशन लॉग की टर्म्स में आएगा, ln bracket one plus alpha x by d, और x का जो कोफिशिएंट है अल्फा बाई डी ये डिवाइड में आ जाएगा अल्फा बाई डी, तो यहां से डी से डी कैंसिल आउट हो जाएगा, केवल अल्फा बचेगा यहां पर, और लिमिट लगा देंगे हम जीरो टू ए, तो c is equal to आ गया हमारे पास epsilon naught A upon alpha ln bracket one plus upper limit a रखेंगे तो alpha A by d and lower limit जब x की वैल्यू जीरो रखेंगे तो लॉग वन बचेगा, लॉग वन की वैल्यू जीरो हो जाएगी। तो ये हमारे पास c की वैल्यू आ चुकी है, यहाँ पर CAPACITANCE हम कैलकुलेट कर चुके हैं, ठीक है बेटा। अब इस CAPACITANCE की वैल्यू क्या शॉर्ट में लिख सकते हैं हम? देखिए क्योंकि ऑप्शन में लॉग की टर्म्स में नहीं दे रखा है हमें, है ना, और अल्फा जो है वो काफी स्मॉल है, ठीक है, तो लॉग की जो सीरीज होती है, लॉग का जो एक्सपेंशन होता है वन प्लस एक्स का, वो हम यहाँ पे अप्लाई कर देंगे। तो सी बराबर epsilon naught A by d, sorry epsilon naught A by alpha, और यहाँ लॉग का एक्सपेंशन लगाएं बेटा तो लॉग वन प्लस एक्स का एक्सपेंशन कितना होता है, x minus x square by two plus x cube by three and so on. तो एक्स की जगह रख देंगे अल्फा ए बाई डी minus x square by two, मतलब alpha square a square by two और डी स्क्वायर, ठीक है। इसके आगे वाली जो पावर्स वाली जो टर्म्स हैं, मतलब पावर थ्री पावर फोर वाली, उनको आप नेग्लिजिबल कंसीडर कर सकते हो क्योंकि alpha is very very small. तो यहाँ से देखो बेटा, ये अल्फा है यहाँ पर, अल्फा से अल्फा ये कैंसिल आउट हो गया, ये वाला भी कैंसिल आउट हो गया, ए बाई डी यहाँ से भी बाहर आ रहा है, यहाँ से भी बाहर आ जाएगा, तो ये ए स्क्वायर हो जाएगा, तो epsilon naught a square by d आ गया बाहर, ब्रैकेट में यहाँ पे वन बचेगा, वन माइनस अल्फा तो एक कट चुका है, एक अल्फा बचेगा, एक ए बच जाएगा, अपॉन में टू डी, एक डी बच जाएगा। तो ये आंसर हमारे पास आ चुका है। अब इसको मैच कर लेते हैं अपन, देख लेते हैं कि आंसर आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है। तो चलिए देखें, तो यहां से अगर आप देखो तो ये आंसर आ रहा है, तो epsilon naught a square by d bracket one minus alpha a by two d. तो ये सेकंड ऑप्शन बेटा इसमें पूरी पूरी तरह से मैच कर रहा है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या देखिए, A 60 picofarad capacitor is fully charged by a 20 volt supply. It is then disconnected from the supply and is connected to un another uncharged 60 picofarad capacitor in parallel. The electrostatic energy that is lost in this process by the time the charge is redistributed between them. ठीक है, तो बेटा एक 60 picofarad CAPACITANCE का कैपेसिटर है, इसको C assume कर लेता हूं। दूसरा कैपेसिटर का CAPACITANCE भी सेम है, तो उसको भी, उसकी वैल्यू भी C हो जाएगी, C की वैल्यू 60 पिकोफैराड रख देंगे। 20 वोल्ट तक आपने पहले इसको चार्ज किया, ठीक है, तो पहला जो कैपेसिटर है उसको आपने V volt तक चार्ज किया, C CAPACITANCE है। दूसरा जो कैपेसिटर है वो अनचार्ज था, तो उसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस जीरो है। और जब आप इन दोनों को अटैच कर दोगे, है ना, तो इस प्रोसेस में जो एनर्जी लॉस होता है वो मैंने आपको पहले भी बताया था, C one C two upon में two C one plus C two. ये एनर्जी लॉस किस किस टाइम होता है, चार्ज के रीडिस्ट्रीब्यूशन में, ठीक है ना, चार्ज के रीडिस्ट्रीब्यूशन मतलब यहां से चार्ज इस पे जब डिस्ट्रीब्यूट होगा ना, तब वाले केस में एनर्जी लॉस है। ब्रैकेट में V one minus V two का होल स्क्वायर, ये एनर्जी लॉस है बेटा, और यही आपसे पूछा है यहाँ पर। तो डेल्टा U is equal to देखो C1 की वैल्यू C है, C2 की वैल्यू भी C है, अपॉन टू C plus C मतलब टू सी आ जाएगा यहाँ पर। और V1 minus we to की बात करें तो केवल V है और ये जीरो है, तो we square आ जाएगा, C से C cancel out हो जाएगा, तो C by four V square आया आंसर, ठीक है। तो one by four into C, C की वैल्यू बेटा सिक्सटी है, पिकोफैराड टेन की पावर माइनस ट्वेल्व आ गया, और V जो है आपके पास ट्वेंटी है, तो ट्वेंटी का स्क्वायरिंग करोगे बेटा तो फोर हंड्रेड आ जाएगा, ठीक है। तो ये फोर से फोर कैंसिल आउट हो गया, ये हंड्रेड आया, और यहाँ पे हंड्रेड एंड वन मतलब थाउजेंड और टेन की पावर माइनस ट्वेल्व है, तो ये टेन की पावर माइनस नाइन आ जाएगा, तो six into ten की पावर माइनस नाइन जूल। हमसे पूछा है जो आंसर है वो नैनो जूल में बताइए कितना आएगा, तो ये ten to the power minus nine nano ही तो है, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, सिक्स नैनो जूल। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें।
नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, A capacitor C is fully charged with voltage V naught. After disconnecting the voltage source, it is connected in parallel with another uncharged capacitor of capacitance C by 2. The energy loss in the process after the charge is distributed between the two capacitors. Same concept based question है बेटा। हाँ, तो सेम क्वेश्चन, आ, रिपीट हुआ एक तरीके से, ठीक है, सेम कॉन्सेप्ट बेस्ड है। तो पहला जो कैपेसिटर है उसके across potential difference V naught है और दूसरा अनचार्ज्ड है। तो एनर्जी लॉस आपको पता ही है, चार्ज के रीडिस्ट्रीब्यूशन में एनर्जी लॉस अभी अभी हमने देखा था C one C two upon में two C one plus C two into V one minus V two का होल स्क्वायर, ठीक है। यहाँ पे सी वन कितना है बेटा, सी है, तो ये सी रख दोगे। सी टू कितना है, सी बाई टू है, upon two C plus C by two, three C by two हो जाएगा, into V one minus V two का होल स्क्वायर। तो पहले कैपेसिटर को तो we not volt के वोल्टेज सोर्स से आपने कनेक्ट किया और दूसरा कैपेसिटर जो अनचार्ज था तो इसका मतलब उसमें वोल्टेज डिफरेंस कितना था, पहले जीरो था। यहाँ पे we not ही बचेगा केवल, तो we not का स्क्वायर आ जाएगा। इसको सॉल्व करोगे बेटा तो करेक्ट ऑप्शन क्या आ जाएगा, सेकंड आ जाएगा, ठीक है। चलिए next question, the value of current I one flowing from A to C in the given circuit diagram is. तो आपके सामने सर्किट डायग्राम आपको नजर आ रहा होगा और हमें I one पूछा है। I one अगर आप गौर से देखो तो इस फोर ओम में और ये फोर ओम, ये दोनों देखो यहाँ पे जंपर लगा हुआ है, तो इसका मतलब ये कनेक्टेड नहीं है। इसका मतलब फोर एंड फोर जो देखा जाए, इसको अगर मैं बाहर ड्रॉ कर दूं सर्किट से तो कुछ ऐसा नजर आएगा। अगर मैं इन दोनों को यहां से रिमूव कर दूं तो बाहर कुछ ऐसा नजर आएगा बेटा, ठीक है, क्योंकि ये बीच में तो ब्रांच से किसी कनेक्टेड ही नहीं है। तो फोर एंड फोर कितना आ गया, एट ओम आ जाएगा। ये फोर ओम है, ये भी फोर ओम है, तो फोर एंड फोर एट ओम आ गया। और एट वोल्ट का जो सोर्स है बेटा वो इन्हीं के दोनों टर्मिनल्स के क्रॉस कनेक्टेड है। देखो ये वायर यहां से जुड़ा हुआ है, ये वाला वायर यहां से जुड़ा हुआ है, इसका मतलब एट ओम के अक्रॉस एट वोल्ट की बैटरी कनेक्टेड है। तो इसमें करंट कितना जाएगा, आई बराबर delta V by R. Delta V कितना है एट, are कितना है एट, एट बाई एट मतलब वन एम्पियर। तो काफी सिंपल सा क्वेश्चन था, ये डायग्राम में कंफ्यूज करने के लिए आपको ऐसा कुछ दिया हुआ था, बाकी इसमें ऐसा कुछ नहीं है बेटा। इसके अकॉर्डिंग आंसर क्या आ जाएगा फिर, आ, थर्ड ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है, वन एम्पियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें। A parallel plate capacitor has plate of length L, width W, yes, and separation of plates is D. It is connected to a battery of EMF V. A dielectric slab of the same thickness D and of dielectric constant K equals to 4 is being inserted between the plates of the capacitor. At what length of the slab inside the plates will the energy stored in the capacitor be the 2 times the initial energy stored? ठीक है, तो जब इनिशियली जो कैपेसिटर आपको जो दिया गया है वो V वोल्ट के सोर्स से कनेक्टेड है, है ना। इसका लेंथ जो है वो L है, W विड्थ है और गैप जो है वो D के इक्वल है, तो इसका जो CAPACITANCE आएगा epsilon naught L W by D के इक्वल आएगा, क्योंकि L into W area आ जाएगा प्लेट का, गैप D है, वोल्टेज V है, इसका मतलब इसमें एनर्जी कितनी आएगी, हाफ सी वी स्क्वायर, मतलब epsilon naught L W upon में D इंटू वी स्क्वायर। अब सेकंड केस में हमें ये कह रहा है कि इस कैपेसिटर के अंदर हमें डायलैक्ट्रिक मीडियम या डायलैक्ट्रिक स्लैब जो है वो इंसर्ट करना है, तो एनर्जी जो टू टाइम्स हो जाए पहले की, टू टाइम्स होने का मतलब सीधा सीधा वोल्टेज बैटरी को तो हमने आ, मतलब चेंज नहीं किया है, वी तो सेम रहेगा, इसका मतलब जो C है ना वो टू टाइम्स होना चाहिए, तभी एनर्जी टू टाइम्स हो जाएगी। तो C को डबल करना है बेटा, तो इनिशियली देखा जाए तो C की वैल्यू इतनी थी, बाद में देखते हैं C की वैल्यू को डबल करना है हमें। तो ध्यान से देखना, मैंने यहां पर केवल इतना पार्ट ही जो है वो स्लैब को मतलब इंसर्ट किया इतनी लेंथ तक। Let say this length is x, तो फिर ये कितना बचेगा, रिमेनिंग पार्ट कितना बचेगा, एल माइनस एक्स। इसका डायलैक्ट्रिक कांस्टेंट के है, यहां पर एयर है, वैक्यूम है, तो यहां पर ये दो कैपेसिटर बन गए, एक तो ये वाला और एक ये वाला, मतलब एक तो ये है और एक ये वाला। इस कैपेसिटर का CAPACITANCE कितना आएगा, इसका आएगा K into epsilon naught into में एरिया, एरिया आएगा x into W, W is the width, x into W by gap कितना है, डी है। एक तो ये CAPACITANCE आ गया इसका। रिमेनिंग पार्ट का CAPACITANCE कितना आएगा, वो तो वैक्यूम है, तो एप्सिलॉन नॉट लेंथ कितना आएगा, L minus x, width W upon में डी, ये CAPACITANCE इस पार्ट का आ गया। अब ये दोनों कैपेसिटर्स जो हैं वो पैरेलल में कनेक्टेड है, इसका मतलब टोटल जो CAPACITANCE आएगा वो प्लस करके आप फाइंड कर सकते हो। अब ये जो CAPACITANCE है ना बेटा, ये इसका टू टाइम्स है, मतलब एप्सिलॉन नॉट, इस वाले पार्ट को मैं रब कर दूं, देखिए ये जो वैल्यू हमने लिखा लिखी है यहां पर, ये two times of epsilon naught L W by D के इक्वल होगा, इसका टू टाइम्स होगा। बस आगे कुछ नहीं है, आगे बस सिंपल कैलकुलेशन है बेटा। देखो epsilon naught W D, epsilon naught W D, epsilon naught W D, ये सब कैंसिल आउट हो गया। यहां पर बचेगा टू एल, इस तरफ आया के एक्स, अच्छा के की वैल्यू हमें दे रखी है, के बराबर फोर है बेटा, तो फोर रख दीजिए, फोर एक्स प्लस यहां पे आ जाएगा एल माइनस एक्स, एल से एल ये कट जाएगा, केवल एक एल बचेगा यहां पर, four x minus x three x आ जाएगा, three x equals to L, then x equals to L by three. तो करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट हो जाएगा इसमें, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलें। In the circuit given the figure, currents in different branches and value of one resistor are shown. Then potential at B with respect to the potential point A is. तो ये आपको यहां पर डायग्राम दे रखा है, राइट, और ये टू ओम है, यहां पर टू एम्पियर करंट फ्लो कर रहा है, यहां पर वन एम्पियर करंट फ्लो हो रहा है बेटा, है ना।
और हमसे पूछा है कि ए के रेस्पेक्ट में बी का पोटेंशियल कितना है, बी के पोटेंशियल की वैल्यू पूछी है बेटा यहाँ पर, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, आप थोड़ा गौर से देखना। यहाँ पर ये वन एम्पियर जो करंट है बेटा वो कुछ इस तरफ फ्लो कर रहा है, देखो वन एम्पियर इधर जा रहा है और इसमें टू एम्पियर जा रहा है। तो वन एम्पियर अगर इधर जा रहा है, टू एम्पियर इधर जा रहा है, इसका मतलब इसमें से पक्का पक्का वन एम्पियर करंट फ्लो होना चाहिए। वन एंड वन ऐड होकर के टू जाएगा, केसीएल लगाओगे तो, तो इसमें पक्का वन एम्पियर करंट आ रहा है। तो अब अगर मुझे बी का पोटेंशियल फाइंड आउट करना है ए के रेस्पेक्ट में, तो मुझे फाइंड आउट करना है यहाँ पर V B minus V A बेटा, V B minus V A, this minus this find करना है। V B minus V A find करना है तो मुझे बी से चलते हुए ए तक जाना है, तो बी से चलो और इस पाथ को हम फॉलो करेंगे, देखो ऐसे करके। तो बी से जब डी पे जाएंगे तो लो से हाई पे जाएंगे तो माइनस का टू आएगा बैटरी, फिर यहाँ हाई से लो जा रहे हैं, करंट की डायरेक्शन में जा रहे हैं तो टू इंटू वन आ जाएगा, टू इंटू वन, ठीक है। फिर उल्टा जाएंगे वापस, देखो इधर से इधर जाएंगे तो हाई से लो जा रहे हैं, राइट, हाई से लो तो प्लस का वन आ जाएगा, ठीक है, प्लस का वन, तो minus two and two cancel out हो जाएगा बेटा, केवल वैल्यू आएगी plus one, then correct option is first. तो फिफ्टी टू का बेटा फर्स्ट आंसर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। हाँ बेटा question number fifty three, in the circuit shown charge on the five microfarad capacitor is, पांच माइक्रोफैराड कैपेसिटर पर आपको चार्ज फाइंड आउट करना है। तो इस सर्किट को फटाफट देखो, जैसे ये ओ पॉइंट है, ये सिक्स वोल्ट की बैटरी, यहाँ पे भी सिक्स वोल्ट की बैटरी, राइट। तो यहाँ पर मैं जीरो पोटेंशियल अज्यूम कर लेता हूँ, जीरो वोल्ट अज्यूम कर लेता हूँ। अगर ये जीरो वोल्ट है तो इसका डिफरेंस अगर सिक्स वोल्ट है तो इस पॉइंट का पोटेंशियल कंफर्म है सिक्स आ जाएगा। सिमिलरली फॉर this cell, इस पे भी सिक्स वोल्ट का डिफरेंस है तो यहाँ पे भी कितना आ गया, सिक्स आ गया। ये जीरो सिक्स सिक्स, ये पोटेंशियल आ चुके हैं यहाँ पर, राइट, मैंने यहाँ पे जीरो अज्यूम किया। तो अब इस नोड का पोटेंशियल अगर मैं एक्स अज्यूम कर लूं और मैं अगर ये अज्यूम कर लूं कि तीनों ब्रांचेज में चार्ज, इसमें Q1, इसमें Q2, इसमें Q3 जा रहा है, तो इनकमिंग जब चार्ज जीरो है तो आउटगोइंग चार्ज का सम भी तो जीरो होना चाहिए। इसका मतलब Q1 plus Q2 plus Q3 बराबर जीरो आना चाहिए। Q1 बेटा Q बराबर C delta V होता है, C इसका टू है तो मैं इसको लिख सकता हूं टू इंटू में डेल्टा V मतलब x minus six, correct. ये इस पे चार्ज आ गया। इस वाले पे बात करें तो प्लस सी की वैल्यू फोर इंटू में डेल्टा we आ गया x minus six, plus इस वाले ब्रांच की बात करें तो CAPACITANCE फाइव है, C इंटू में डेल्टा we मतलब x minus zero और बराबर जीरो आ गया, ठीक है। तो चार्ज का जो सम है वो जीरो के इक्वल होना चाहिए। इसको थोड़ा सॉल्व कर लें बेटा, तो ये आ गया two x minus twelve plus four x minus twenty four plus five x minus zero. तो यहां से देखिए five x, four x and two x, ये कितना आ जाएगा हमारे पास, ये आ जाएगा इलेवन एक्स और ये ट्वेंटी फोर एंड ट्वेल्व ये आ जाएगा सिक्स थर्टी सिक्स, राइट, इधर थर्टी सिक्स आ गया। Then x equals to कितना आया, थर्टी सिक्स बाई इलेवन।
तो ये x की वैल्यू आ गई और हमसे 5 माइक्रोफैराड कैपेसिटर पर चार्ज पूछा है। तो चार्ज बेटा देखा जाए तो, अ, Q बराबर C delta V होता है, C की वैल्यू 5 है और डेल्टा V इसके अक्रॉस कितना आएगा, x minus zero x ही तो आएगा। तो हमसे 5x की वैल्यू पूछी है, तो x तो हम कैलकुलेट कर चुके हैं ना, तो 5 इंटू में थर्टी सिक्स बाई इलेवन कर दीजिए, है ना। इसको काटोगे यहाँ पर तो ये वाली क्वांटिटी 2 से ग्रेटर होगी, 2 से ग्रेटर होगी, उस क्वांटिटी को 36 से डिवाइड करोगे तो 18 से कम आना चाहिए आंसर। तो 18 से थर्टी, अ, 16.36 आंसर आ रहा है, या आप इसको क्रॉस चेक कर सकते हो बेटा। तो सेकंड इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलें। A galvanometer is used in laboratory for detecting the null point in the electrical experiments. If on passing a current of 6 milliampere, it produces a deflection of 2 degree. Its figure of merit is close to. Okay, 2 degree, अच्छा 2 divisions हैं ये एक्चुअल में, 2 divisions हैं, ठीक है, 2 डिवीजन्स है, मतलब 6 मिली एम्पियर जब आप करंट फ्लो करवाओगे तो 2 डिवीजन जो है वो नीडल रोटेट हो जाएगी, ठीक है। 6 मिली एम्पियर के क्रॉस पॉइंटिंग 2 डिवीजन रोटेट हो रहा है, इसका मतलब 1 डिवीजन के अकॉर्डिंग कितना करंट फ्लो करवाओगे आप, that is called figure of merit बेटा, राइट। तो यहां पर 6 milli ampere by 2 division, 2 division के क्रॉस पॉइंटिंग 6 मिली एम्पियर, ठीक है। Then 1 division के cross pointing 6 milli ampere by 2 division, इसकी वैल्यू कितनी है बेटा, 3 मिली एम्पियर पर डिवीजन। तो एक डिवीजन के क्रॉस पॉइंटिंग जो करंट फ्लो हो रहा है that is 3 milli ampere बेटा। तो इसका करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, 3 मिली एम्पियर पर डिवीजन। तो हमारे पास थर्ड ऑप्शन इसका बेटा करेक्ट हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें। A battery of 3.0 volt is connected to a resistor dissipating 0.5 volt of power. तो एक बैटरी है, 3.0 वोल्ट की बैटरी है एक, इसका इंटरनल रेजिस्टेंस भी है क्या, if the terminal voltage of the battery, okay ठीक है डेफिनेटली होगा, तब भी टर्मिनल वोल्टेज डिफरेंट है बेटा। एक एक्सटर्नल रेजिस्टेंस के साथ ये कनेक्टेड है, इसका ईएमएफ 3 वोल्ट है, है ना, इसका इंटरनल रेजिस्टेंस मालूम नहीं है, let's say small are, और बाहर का एक्सटर्नल रेजिस्टेंस कैपिटल आर है, मैंने एज्यूम कर लिया। अब ये कह रहा है कि जो पावर है, आ, बाहर का जो रेजिस्टेंस है ये कितनी पावर डिसिपेट कर रहा है इसके अंदर, इसके अंदर जो पावर ये कंजप्शन कर रहा है that is 0.5 volt. Okay, if the terminal voltage of the battery is 2.5 volt, मतलब इन दोनों पॉइंट के अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस है, ये टर्मिनल वोल्टेज जो है that is, मतलब ये दोनों पॉइंट मतलब इसके अक्रॉस भी अगर हम बात करें तो कितना दे रखा है हमें, 2.5 वोल्ट दे रखा है। तो बेटा अगर ये 2.5 वोल्ट इसके क्रॉस ड्रॉप हो रहा है तो आप करंट फाइंड कर सकते हो इसके अंदर, क्योंकि power P equals to V into I होता है, वोल्टेज ड्रॉप 2.5 है, तो यहां से आप करंट जरूर फाइंड कर सकते हो। तो इस ब्रांच में जो करंट जो फ्लो हो रहा है, आई की वैल्यू आप इजीली कैलकुलेट कर सकते हो। I is equal to power कितना कंज्यूम कर रहा है, 0.5, तो P बराबर V into I, then I बराबर P upon V। तो P आगे 0.5 जो पावर कंज्यूम कर रहा है और इसके क्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस 2.5 वोल्ट है बेटा, 2.5 से इसको डिवाइड कर दोगे आप, ये पांच बटा पच्चीस मतलब एक बटा पांच एम्पियर ये करंट फ्लो कर रहा है इस सर्किट के अंदर, ठीक है, इस सर्किट के अंदर करंट फ्लो कर रहा है। अब आगे देखते हैं क्या पूछ रहा है, ये देखिए, the power dissipated within within the internal resistance, इसमें कितनी पावर कंज्यूम करेगा, इसमें जो पावर दे रहा है वो 0.5 वोल्ट है बेटा। और अगर हम ये देखें कि बैटरी एक्चुअल में जो पावर डिलीवर कर रही है पूरे सर्किट को वो कितना है, मतलब ईएमएफ के क्रॉस पॉइंट देखा जाए तो, तो करंट 1.5 एम्पियर इसमें से फ्लो हो रहा है बैटरी के थ्रू। तो बेटा 3 वोल्ट अगर इन दोनों पॉइंट के क्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस है जो ईएमएफ है 3, अगर मैं E को I से मल्टीप्लाई कर दूं तो वो एक्चुअल पावर बैटरी डिलीवर कर रही है, उस पावर में से कुछ पार्ट तो इंटरनल रेजिस्टेंस कंज्यूम कर जाएगा और कुछ पार्ट जो रिमेनिंग पार्ट है वो एक्सटर्नल रेजिस्टर जो है वो कंज्यूम कर जाएगा। तो ये कितना पावर दे रहा है, डिलीवर कर रहा है, that is P dash या P मान लीजिए जो भी है, P equals to V into I and here V is a 3 और करंट कितना बेटा 1/5 है, 1/5, तो 3 इंटू वन बाई फाइव इसको सॉल्व करोगे तो 0.6 वोल्ट। तो ये 0.6 वोल्ट डिलीवर कर रहा है जिसमें से 0.5 वोल्ट तो ये खा गया, रिमेनिंग ये खा जाएगा, रिमेनिंग कितना आएगा 0.6 माइनस 0.5 मतलब 0.1 वोल्ट। तो 0.1 वोल्ट मतलब सेकंड ऑप्शन बेटा इसका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं बेटा, क्वेश्चन नंबर 56 पे। क्वेश्चन नंबर 56 बेटा, Two resistors 400 ohm and 800 ohm are connected in series across a 6 volt battery. The potential difference measured by a voltmeter of 10 kilo ohm across 400 ohm resistor is close to. ठीक है, तो आपको दो रेजिस्टर गिवन है बेटा, 400 ohm, 800 ohm, और आपने इसको 6 वोल्ट की बैटरी से कनेक्ट कर दिया, ठीक है। एंड then फिर एक वोल्टमीटर आपने कनेक्ट किया है जिसका रेजिस्टेंस 10 किलो ओम है, राइट, 10 किलो ओम मतलब 10,000 ओम, तो वो 400 ओम जो रेजिस्टर है उसके क्रॉस कनेक्ट किया है तो उसका रेजिस्टेंस है 10,000 ओम। अब आपसे पूछा इस वोल्टमीटर की रीडिंग क्या होगी, तो वोल्टमीटर की रीडिंग एक्चुअल में देखा जाए बेटा इन दोनों पॉइंट के क्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस है उसको रिप्रेजेंट करेगा, ठीक है, इन दोनों पॉइंट के क्रॉस। तो इन दोनों पॉइंट के क्रॉस अगर आपको पोटेंशियल डिफरेंस निकालना जो कि वोल्टमीटर की रीडिंग होगी, क्योंकि वोल्टमीटर आइडियल नहीं है, यहाँ पर इन्फिनिटी होता आइडियल होता तो रेजिस्टेंस। तो यहाँ पर 10,000 है और ये 400 है, तो 10,000 एंड 400 का पैरेलल के अंदर कितना आएगा, इन दोनों का पैरेलल के अंदर आ जाएगा 10,000 इंटू 400 अपॉन में 10,000 प्लस 400, मतलब R one R two upon में R one plus R two, तो 10,000 प्लस 400 आ जाएगा 10,400, राइट।
तो यहां से आपके पास वैल्यू आ गई 40,000 अपॉन में 104। इसको थोड़ा सिंपल कर सकते हो, 2 से चाहो तो कट कर दो, तो 252 52, ये आ जाएगा 20,000। फर्दर और चाहो तो और भी डिवाइड कर दो, तो 26 से कट जाएगा ये, राइट, ये 10 आ गया है ना। इसे फर्दर और कर लो चाहो तो, और ये आ जाएगा 5000। आई थिंक सही किया मैंने यहाँ तक, वापस देख लेते हैं। तो 252 एंड 220, देन टू जब 4 6 26 और 10,000, फिर 13 और 5000, मतलब 5000 बटा में 13 आ गया इन दोनों का इक्विवेलेंट। और 800 जो है वो इसके साथ सीरीज में कनेक्टेड है, ठीक है, ठीक है। तो अब हमें इन दोनों पॉइंट के क्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है। तो इसका जो रेजिस्टेंस आया ना कंबाइंड पूरे का, वो आ चुका है 5000 अपॉन 13। तो 5000 अपॉन थर्टी, 13 के अक्रॉस हमें पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है। अब आप पोटेंशियल डिवाइडर रूल लगा सकते हो बेटा। पोटेंशियल डिवाइडर रूल में क्या है, सिंपल है, अगर सीरीज में कनेक्टेड है तो जिसके अक्रॉस अगर आपसे पोटेंशियल डिफरेंस पूछा है तो टोटल पोटेंशियल डिफरेंस सीरीज के अक्रॉस 6 वोल्ट है, 6 इंटू में जिसके अक्रॉस पूछा आपसे पोटेंशियल डिफरेंस वो वाला रेजिस्टेंस और वो वाली वैल्यू कितनी है 5000 अपॉन में 13 और अपॉन में टोटल रेजिस्टेंस 5000 अपॉन में 13 अपॉन में प्लस में 800, ये 800 भी है ना, ठीक है। तो बाकी कैलकुलेशन है बेटा, ये कैलकुलेशन आपको करनी पड़ेगी। जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आपके पास वैल्यू आ जाएगी 1.95 वोल्ट के अराउंड, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें। Which of the following will not be observed when a multimeter operating in a resistance measuring mode, ठीक है, probes connected across a component are just reversed। तो मल्टीमीटर जो होता है ना, ठीक है, आपने लैब के अंदर किया होगा, तो मल्टीमीटर आ, को आपने रेजिस्टेंस मोड के अंदर सेट कर रखा है, मतलब मल्टीमीटर का जो यूज करोगे आप केवल रेजिस्टेंस को मेजर करने के लिए करोगे। तो मल्टीमीटर आपके पास है और आपके पास कोई रेजिस्टर दे रखा है या कोई वायर दे रखा है और उस वायर के दोनों टर्मिनल्स के अक्रॉस अगर आप प्रोब्स को कनेक्ट कर दोगे तो वो आपको रेजिस्टेंस के बारे में बताएगा कि रेजिस्टेंस का कितना है मेटल वायर का, ठीक है, या रेजिस्टेंस का। तो देखते हैं इसमें से ये कह रहा है कि कौन सा सही नहीं है वो हमें फाइंड आउट करना है। फर्स्ट क्या कह रहा है, multimeter shows no deflection in both cases, i.e. before and after reversing the probes if the chosen component is metal wire. Definitely सही है ये पॉइंट, क्योंकि मेटल वायर है, अगर आप प्रोब्स को यहाँ कनेक्ट करो, यहाँ कनेक्ट करो या रिवर्स कर दो तो रेजिस्टेंस की वैल्यू तो सेम ही आएगी ना। ऐसा थोड़ी है कि यहाँ से रेजिस्टेंस कैलकुलेट करोगे, उल्टा करोगे तो रेजिस्टेंस की वैल्यू अलग आएगी, ऐसा तो है नहीं। तो डिफ्लेक्शन चेंज नहीं होगा, तो ये सही है, लेकिन हमें गलत वाला ढूंढना है इसमें। सेकंड क्या कह रहा है, multimeter shows a deflection accompanied by a splash of light out of the component, uh, out of the com-, uh, connected component in one direction and no deflection on reversing the probes if the chosen component is LED. Yes, ये भी ठीक है।
Light emitting diode LED, LED जब फॉरवर्ड बायस में होगी ना, जब आप एक तरफ से प्रोब को कनेक्ट करोगे तो फॉरवर्ड बायस में होगा, तो फॉरवर्ड बायस में जैसे ही होगा तो उसमें इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होगी एंड then LED बेटा एलईडी से लाइट इमिट होगी फॉरवर्ड बायस के केस में, ठीक है। और जैसे ही रिवर्स बायस में आप प्रॉब्स को उल्टा कनेक्ट करोगे तो उस केस में कोई लाइट नहीं आएगी, ठीक है, क्योंकि करंट ही फ्लो नहीं करेगी तो वो रेजिस्टेंस को मेजर ही नहीं करेगा, रेजिस्टेंस बहुत ज्यादा उस केस में हाई आएगा। तो डिफ्लेक्शन जो है डेफिनेटली डिफ्लेक्शन को शो करेगा, बहुत ज्यादा हाई आएगा उस केस में रेजिस्टेंस, ठीक है। तो ये भी सही है, गलत नहीं है। मतलब डिफ्लेक्शन बहुत ज्यादा आने का मतलब क्या है, वो डिफ्लेक्शन को शो ही नहीं करेगा, मतलब रेजिस्टेंस की वैल्यू बहुत ज्यादा हाई आ जाएगी बेटा उस केस में, ठीक है। तो रिवर्स बायस के अंदर जब करंट ही नहीं लेगा तो उस केस में वो रेजिस्टेंस को हमें बताएगा भी नहीं, ठीक है। तो ये भी करेक्ट है। Third, multimeter shows no deflection in both cases I before and after reversing the probes if the chosen component is capacitor. बेटा कैपेसिटर जो है, अगर आपने कैपेसिटर के अक्रॉस अगर मल्टीमीटर के प्रॉब्स को कनेक्ट किया है तो कैपेसिटर, जैसे स्टीडी स्टेट कंडीशन की बात होती है, जब कैपेसिटर फुली चार्ज हो जाता है तो उस केस में करंट फ्लो होता ही नहीं है, और जब करंट फ्लो होगा ही नहीं, ठीक है, करंट फ्लो अगर होगा ही नहीं तो सीधी सी बात है उसके लिए रेजिस्टेंस क्या है, इनफाइनाइट है बेटा, रेजिस्टेंस इनफाइनाइट है। ये क्या कह रहा है देखो, multimeter shows no deflection in both cases I before and after reversing the probes if the chosen component is capacitor, right. तो इनिशियली डिफ्लेक्शन जरूर शो करेगा शुरुआत में, क्योंकि जब वो कैपेसिटर चार्ज होगा तो उस केस में इनिशियली डिफ्लेक्शन, स्लाइटली डिफ्लेक्शन जरूर आएगा, ठीक है, लेकिन बाद में डिफ्लेक्शन आना बंद हो जाएगा उस केस में। बात आई समझ में? तो ये जो कह रहा है कि multimeter shows no deflection in both cases I before and after reversing the probes if the chosen component is capacitor, तो ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट हो गया, क्योंकि इनिशियली अगर देखा जाए जो कैपेसिटर शॉर्ट सर्किट की तरह बिहेव करेगा तो उसमें करंट फ्लो होगा, तो शुरुआत में जो है वो कुछ ना कुछ अपने को रीडिंग देगा जरूर, बाद में नहीं देगा लेकिन शुरू में जरूर देगा बेटा। फोर्थ क्या कह रहा है, multimeter shows an equal deflection in both cases I before and after reversing the probes if the chosen component is resistor. Yes सही है, तो रेजिस्टर को आप चाहे ऐसे प्रॉब्स के साथ कनेक्ट कर दो या उल्टा प्रॉब्स के साथ कनेक्ट कर दो तो रेजिस्टेंस की वैल्यू चेंज नहीं होने वाली, तो वो सेम का सेम ही रहेगा। तो इसका मतलब इसमें जो है वो थर्ड ऑप्शन जो है बेटा वो इनकरेक्ट हो जाएगा, तो इसके अकॉर्डिंग आंसर क्या आ जाएगा, थर्ड आ जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें। देखिए, model of a torch battery of length L to be made up, up of a thin cylindrical bar of radius A and a concentric, uh, thin cylindrical shell of radius B filled in between with an electrolyte of resistivity rho, see figure. If the battery is connected to a resistance of value R, the maximum joule heating in R will be take place for.
मैक्सिमम जूल हीटिंग का मतलब ये हुआ कि आपने अगर बैटरी को, अगर आपने बैटरी को बाहर किसी रेजिस्टर के साथ कनेक्ट कर रखा और रेजिस्टर जिसकी वैल्यू कैपिटल आर है, अगर उसमें मैक्सिमम पावर कंजप्शन हो रहा है तो इसका मतलब कैपिटल आर की वैल्यू स्मॉल are के इक्वल होनी चाहिए। ये पहले भी हमने ऐसा क्वेश्चन किया था, मैक्सिमम पावर के लिए कैपिटल आर की वैल्यू स्मॉल are के बराबर होनी चाहिए और स्मॉल are क्या है, इंटरनल रेजिस्टेंस है। तो जो कैपिटल आर है वो इस सेल के इंटरनल रेजिस्टेंस के इक्वल आना चाहिए बेटा, ठीक है। तो कैपिटल आर की वैल्यू हमें फाइंड करनी है जो कि स्मॉल are के बराबर होगी और स्मॉल are जो कि इसका इंटरनल रेजिस्टेंस है। तो सेल के लिए हमें रेजिस्टिविटी वगैरह सब कुछ दे रखा है, तो उसके अकॉर्डिंग हमें इसका आंसर देना है बेटा। तो देखिए यहां पर देखा जाए तो हम्म, चलो इसको इसी के अंदर ही अपन सेट कर लेंगे। लेंथ जो है आपको एल गिवन है यहाँ पर, और अंदर की तरफ एक और सिलेंडर दे रखा है आपको, और जिसकी रेडियस ए के इक्वल है, राइट, और बाहर वाले की रेडियस जो है वो बी के इक्वल है, कुछ ऐसा दे रखा है आपको। और रेजिस्टिविटी रो का आपको मीडियम फिल कर रखा है अंदर की तरफ, ठीक है। चलिए देखें तो यहां पर रो रेजिस्टिविटी का मटेरियल भरा हुआ है, ठीक है। तो एक टर्मिनल तो आपको यहां से कनेक्ट करना पड़ेगा और दूसरा टर्मिनल आपको यहां से कनेक्ट करना पड़ेगा। ये दो टर्मिनल है सेल के, राइट। तो इन दोनों के बीच में रेजिस्टिविटी आपको फाइंड आउट करनी है बेटा। तो जो करंट है ना वो हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की तरफ फ्लो करेगा, तो और अंदर सेल के अंदर नेगेटिव टर्मिनल से पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ फ्लो करेगा। तो कुल मिला के अगर अपन बात करें तो आ, बाहर वाला जो शेल आपको नजर आ रहा है और अंदर वाला जो सिलेंड्रिकल शेल आपको नजर आ रहा है, इनके बीच में भी करंट फ्लो करेगा, इनके बीच में भी करंट फ्लो डेफिनेटली करेगा। तो अगर मैं इसको, इसका साइड व्यू या क्रॉस सेक्शन व्यू अगर अपन देखें बेटा तो कुछ ऐसा नजर आएगा। देखिए ये रेडियस ए है, ये रेडियस बी है, तो जो करंट है ना देखा जाए तो वो आ, ऐसे जाएगा, ठीक है, इस टाइप से, करेक्ट। और यहां पे देखा जाए तो करंट कुछ ऐसे जाएगा, यूं, इस टाइप से बाहर की तरफ। तो हम क्या करें, यहां पर सिलेंड्रिकल शेल कंसीडर कर लेते हैं। देखिए एक्स रेडियस और डी एक्स विड्थ का शेल कंसीडर कर लिया। आप देखिए गौर से इस शेल को, ठीक है, ऐसे कई सारे शेल अज्यूम कर सकते हो आप। यहाँ पे अगर मैं डायग्राम बनाऊं शेल के लिए तो कुछ ऐसा बनेगा, देखिए, है ना, कोएक्सियल सेम एक्सिस वाले शेल जो है वो अज्यूम कर लिया मैंने। तो ऐसे कई सारे कोएक्सियल शेल बनेंगे, बहुत सारे, और सब में इलेक्ट्रिक करंट सेम जाएगी, इसका मतलब सभी शेल का जो रेजिस्टेंस है वो सेम होगा। इस शेल की बात करें, इस शेल का रेजिस्टेंस अगर मैं डी आर कंसीडर करूं तो डी आर बराबर आ जाएगा रो इनटू में लेंथ। लेंथ क्या होता है? करंट के अलोंग वाली विड्थ। तो करंट के अलोंग जो करंट यूं जा रही है तो विड्थ यही आएगी ना, ये वाली। ये मैंने डी एक्स अज्यूम की है तो रो इंटू डी एक्स आ गया, अपॉन में एरिया। एरिया कौन सा? सरफेस एरिया, करंट के परपेंडिकुलर वाला। तो करंट के परपेंडिकुलर वाला सरफेस एरिया देखा जाए बेटा, ये वाला है, देखो ये वाला, ठीक है, यूं वाला। तो ये सिलेंड्रिकल सरफेस ही तो है, कर्व सरफेस ही तो है, इसी से तो करंट पास हो रही है। तो इसका एरिया अगर आपसे कोई पूछे तो बहुत आसानी से आप कैलकुलेट कर सकते हो। एरिया क्या होता है, अगर इसकी रेडियस अगर एक्स है शेल की, ठीक है, तो टू पाई एक्स इंटू में एल, तो सरफेस एरिया जो है अंदर वाला वो टू पाई एक्स एल हो जाएगा, तो टू पाई एक्स एल। अब ऐसे कई सारे शेल प्रेजेंट होंगे तो सब के सब सीरीज में है, तो इसका मतलब टोटल रेजिस्टेंस बोले तो R one plus R two plus R three, मतलब सिंपली इंटीग्रेट करना पड़ेगा आपको। तो आर बराबर रो अपॉन में टू पाई एल बाहर आ गया बेटा, one upon x d x, और अब हम लिमिट लगा देंगे एक्स की, लोअर लिमिट आ जाएगी ए, ए से लेकर के बी तक जाएगा ये, तो ए टू बी तक आपको इसमें लिमिट लगानी है। वन अपॉन एक्स का एल एन एक्स आ जाएगा, लिमिट लगा दें आप तो रो अपॉन में टू पाई एल, ठीक है, टू पाई एल, और यहां जाएगा L N, L N X मतलब लॉग बी बाय ए। ये हमारे पास रेजिस्टेंस की वैल्यू आ गई। तो चलिए देखते हैं बेटा, तो इतना रेजिस्टेंस इंटरनल रेजिस्टेंस के बराबर होना चाहिए, क्योंकि हमने पहले भी देखा था इंटरनल रेजिस्टेंस जो है मैक्सिमम पावर के लिए जो कैपिटल आर है या जो एक्सटर्नल रेजिस्टेंस है उसकी वैल्यू बेटा इंटरनल रेजिस्टेंस के इक्वल होनी चाहिए। तो आंसर आप मैच कर सकते हो rho by two pi L L N B by A, तो वो हमें बेटा सेकंड ऑप्शन में मिल रहा है अच्छे से, ठीक है, तो इसका करेक्ट ऑप्शन सेकंड हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 59 पे चलें। आइए देखिए, in the circuit shown in the figure the total charge is six seven fifty microcoulomb, ठीक है, and the voltage across capacitor C2 is 20 volt, then the charge on the capacitor C2 is, ये कह रहा है इस कंप्लीट सर्किट में टोटल चार्ज 750 माइक्रोकूलम है, that means यहां से जो चार्ज गया है ना वो 750 माइक्रोकूलम है, ठीक है, 750 माइक्रोकूलम। और C2 जो कैपेसिटर दिख रहा है इसके अक्रॉस जो वोल्टेज डिफरेंस है, इसके अक्रॉस जो वोल्टेज डिफरेंस है वो हमें 20 वोल्ट के इक्वल दे रखा है बेटा।
20 वोल्ट के इक्वल, ठीक है। तो हमें C2 की वैल्यू पूछी यहाँ पर, C2, अच्छा C2 पे चार्ज पूछा है, C2 पे चार्ज की वैल्यू कितनी आएगी, राइट। तो चार्ज को कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं हमें, हम चार्ज को कैलकुलेट करने का एक तरीका तो ये है, देखो 20 वोल्ट जो है वो इस C3 के अक्रॉस भी होगा, तो 20 वोल्ट अगर C3 के अक्रॉस होगा तो C3 में चार्ज कितना आएगा, C3 में चार्ज Q3 assume कर लिया, Q3 equals to C3 into delta V। C3 कितना बेटा 8 माइक्रोफैरेड इंटू डेल्टा V जो कि 20 के इक्वल है, इसको सॉल्व करेंगे कितना आएगा 160 माइक्रोकुलाम। तो इसमें चार्ज 160 माइक्रोकुलाम जा रहा है और टोटल जो चार्ज है वो 750 जा रहा है, यहां से देखो 750, तो 750 में से 160 तो इधर आ गया, तो रिमेनिंग पार्ट इधर ही तो जाएगा, इसमें C2 में तो जाएगा, इसका मतलब C2 में जो चार्ज आएगा किसकी इक्वल आएगा 750 माइनस 160। इसको सॉल्व करो बेटा, 0 0, आ, 15 माइनस 6 आ जाएगा 9 और ये 6 माइनस 1 आ जाएगा 5, 590 माइक्रोकुलाम, ठीक है। तो ये आंसर आ जाएगा 590। देखिए कहां पे है, सेकंड ऑप्शन बेटा इसका करेक्ट हो जाएगा। तो सिंपल सा क्वेश्चन था ये। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलें। A 10 microfarad capacitor is fully charged to a potential difference of 50 volt. After removing the source voltage, it is connected to an uncharged capacitor in parallel. Now the potential difference across them becomes 20 volt. The capacitance of the second capacitor is. ये भी उसी कॉन्सेप्ट बेस्ड है। दो कैपेसिटर है, पहले कैपेसिटर का चार्ज जो है या जो वोल्टेज है वो आपको 50 वोल्ट दे रखा है बेटा, और CAPACITANCE इसका 10 माइक्रोफैरेड है, माइक्रो के अंदर है। और दूसरा जो कैपेसिटर है आ, उसकी वैल्यू हमसे पूछी है, ठीक है, इसको सी मैंने अज्यूम कर लिया और ये कह रहा है now the potential difference across them becomes 20 volt. The common potential difference जो है वो 20 वोल्ट के बराबर हो जाता है। ये अनचार्ज्ड है, इसका मतलब इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस कितना है, जीरो है। तो जो दो कैपेसिटर को अगर आप कनेक्ट कर दो बेटा, तो कॉमन पोटेंशियल जो आता है VC which is C1 V1 plus C2 V2 upon C1 plus C2 होता है, ठीक है। बहुत ही काफी सिंपल सा फॉर्मूला है ये। एनर्जी लॉस के लिए मैंने आपको बताया था, इसी कॉम्बिनेशन के लिए C1 C2 upon two C1 plus C2 into V one minus V two का होल स्क्वायर, तो उसी में ही है ये। तो कॉमन पोटेंशियल की वैल्यू कुछ इतनी आती है और कॉमन पोटेंशियल आपको 20 वोल्ट दे रखा है बेटा, तो इसकी वैल्यू 20 वोल्ट है, बराबर C1 जो आपको 10 माइक्रो में दे रखा है तो 10 माइक्रो फैरेड इंटू में V1 जो है 50 दे रखा है, प्लस C2 की वैल्यू फाइंड करनी है C, लेकिन V2 की वैल्यू 0 है तो ये पूरा 0 हो जाएगा इधर, और अपॉन में C1 plus C2 मतलब टेन प्लस टेन ही है, टेन प्लस सी। इसको सॉल्व करना पड़ेगा थोड़ा, जीरो से जीरो ये कैंसिल आउट हो गया, यहाँ पर टू से इधर मल्टीप्लाई कर दीजिए, ट्वेंटी प्लस टू सी, और इस तरफ आ जाएगा फिफ्टी, तो fifty minus twenty thirty, thirty is equal to two C, then C equals to fifteen microfarad. तो करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा बेटा इसमें, थर्ड हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलें।
आइए बेटा, A potentiometer wire PQ of 1 meter length is connected to a standard cell E1. Another cell E2 of EMF 1.02 volt is connected with the resistance R and switch S as shown in the figure. With switch S open, the null position is obtained at a distance of 49 centimeter from Q. तो ये जो डिस्टेंस है, this distance is x and x is equal to 49 centimeter. ठीक है। The potential gradient in the potentiometer wire is, potential gradient let's say phi है, तो जब नल डिफ्लेक्शन आएगा तो P और J के अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो phi into x के इक्वल आएगा। पोटेंशियल ग्रेडियंट phi है बेटा, तो x length पे पोटेंशियल ड्रॉप कितना आएगा, phi into x आएगा, तो P और J के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस जो है phi into x के इक्वल आएगा, और वो एग्जैक्टली देखा जाए तो E के बराबर होगा। क्यों होगा E के बराबर? क्योंकि जब ये गैल्वेनोमीटर नल डिफ्लेक्शन देगा इसमें कोई करंट फ्लो नहीं होगा, तो कोई करंट फ्लो नहीं होगा तो पोटेंशियल सेम रहना चाहिए, मतलब J point का जो पोटेंशियल है वही पोटेंशियल सेम यहां पे आएगा, और इसमें भी करंट नहीं फ्लो कर रही, इसका मतलब इसका पोटेंशियल और इसका पोटेंशियल सेम हो जाएगा। इनडायरेक्टली मैं कहूं तो J और इस पॉइंट का पोटेंशियल दोनों का सेम होगा, क्योंकि डेल्टा V बराबर I R होता है। जब I की वैल्यू जीरो तो डेल्टा V zero है, डेल्टा V zero मतलब V same होना, मतलब इस पॉइंट और इस पॉइंट का पोटेंशियल सेम हो गया, और ये तो वैसे भी यहां से कनेक्टेड है। That means VP minus VJ is equal to E two, तो E2 के एग्जैक्टली इक्वल होगा, और VP minus VJ को मैंने डेल्टा V लिखा है तो ये एग्जैक्टली E2 के बराबर आएगा बेटा। हमें phi की वैल्यू पूछी है तो phi बराबर आ जाएगा E2 upon x। E2 की वैल्यू कितनी है, E2 है 1.02 और अपॉन x की वैल्यू है बेटा 49, I think 49, और सेंटीमीटर में हमसे पूछा है तो 1.02 बाय 49, इसको जब आप सॉल्व करोगे बेटा, 61 को जब आप सॉल्व करोगे तो आपके पास वैल्यू आ जाएगी सेकंड, सेकंड ऑप्शन इसका बेटा करेक्ट हो जाएगा, 0.02 वोल्ट पर सेंटीमीटर, ठीक है, राइट, क्योंकि 1.02 है ये, 100 आ जाएगा नीचे, और उसके बाद में 49 का अगर 2 टाइम्स करें अपन तो 49 का 2 टाइम्स 98 होता है, तो ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट 0.02 के अप्रोक्स वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें। An ideal cell of EMF 10 volt is connected in circuit shown in the figure. Each resistance is 2 ohm. The potential difference in volt across the capacitor when it is fully charged is. The capacitor जब fully charge हो जाएगा तो बताना है आपको कि इसमें the potential difference across the capacitor क्या होगा। तो इसके अक्रॉस कैपेसिटर, जब देखिए कैपेसिटर जब फुली चार्ज हो जाएगा तो इसमें कोई करंट फ्लो नहीं होगा, इस ब्रांच में कोई करंट नहीं फ्लो होगा। करंट फ्लो नहीं होने का मतलब ये हुआ कि इस पॉइंट और इस पॉइंट का पोटेंशियल सेम हो गया, क्योंकि जब करंट ही फ्लो नहीं होगा आई जीरो होगा, आई जीरो होने का मतलब delta V zero, delta V zero मतलब इस पॉइंट और इस पॉइंट का पोटेंशियल सेम है, ठीक है।
ओके, तो एक्चुअली में देखा जाए ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट सेम होगा, मतलब अगर मैं इसको बी नाम दूं तो ये भी बी के इक्वल ही होगा, बी के इक्वल ही होगा, और इसको मैंने ए लिख दिया। तो अगर V A minus V B पूछे आपसे तो एक्चुअली में V A minus V B ये वाला है, क्योंकि ये रेजिस्टेंस कोई काम का नहीं है, क्योंकि करंट तो वैसे ही फ्लो नहीं हो रहा। बाकी बेटा सर्किट बड़ा ईजी है। अब हमें सॉल्व करने के लिए इन रेजिस्टेंस की वैल्यू हमें दे रखी है क्वेश्चन के अंदर टू ओम है। तो देखिए बेटा अब जो करंट जाएगा वो केवल ऐसे जाएगा, यूं जाएगा, फिर यहाँ से यूं डाइवर्ट हो जाएगा, इधर जाएगा, ये करंट यूं जाकर यूं जाएगा, ये करंट यूं जाएगा, इसका कोई मीनिंग नहीं है, ठीक है। तो चलिए आर वन और are to series के अंदर है, टू एंड टू हो जाएगा फोर, ठीक है। फोर होने के बाद क्योंकि सीरीज में फोर एंड टू जो है फिर सीरीज पैरेलल में आ जाएगा, फोर और टू का पैरेलल में कितना आएगा, फोर इंटू टू अपॉन में फोर प्लस टू सिक्स, इसको सॉल्व करोगे तो कितना आएगा फोर बाय थ्री ओम। तो इसका पूरे का फोर बाई थ्री ओम आ गया। अब ये फोर बाई थ्री ओम जो है वो इस आर फोर के साथ सीरीज में कनेक्टेड है, तो four by three plus R four और आर फोर की वैल्यू भी टू के इक्वल है, इसको सॉल्व करोगे तो सिक्स प्लस फोर ये आ जाएगा टेन, टेन बाई थ्री ओम। तो पूरे सर्किट का रेजिस्टेंस वो टेन बाई थ्री ओम है और टेन वोल्ट की बैटरी है बेटा। तो करंट की वैल्यू अगर आपसे पूछे तो ten by ten by three, ten से टेन कट जाएगा तो थ्री एम्पियर करंट इस ब्रांच में से फ्लो होगा, ठीक है। ये थ्री एम्पियर करंट बेटा इस ब्रांच में से फ्लो होगा। तो इस सर्किट को अगर मैं ड्रॉ करूं कुछ इस टाइप से बनेगा, देखिए, हम्म, ठीक है, ये टेन वोल्ट, ये टू ओम है, ये वाला भी टू ओम है, ये वाला भी टू ओम है, ये वाला भी टू ओम है, राइट, इस टाइप से। तो ये थ्री एम्पियर जो करंट है वो कुछ यहाँ पे फ्लो कर रहा है मेन ब्रांच में। ये थ्री एम्पियर जो है दो पार्ट में टूटेगा। ऊपर देखो रेजिस्टेंस कितना है, टू एंड टू फोर है और ये टू है, तो ये दो पार्ट में टूट जाएगा। अगर आपसे कोई कहे कि बताइए इस ब्रांच में करंट कितना जाएगा, इस ब्रांच में करंट जाएगा, करंट डिवाइडर रूल लगा दीजिए, थ्री मेन ब्रांच वाली करंट इनटू में, इसमें इसमें करंट चाहिए तो सामने वाला रेजिस्टेंस मतलब टू अपॉन में two, sorry, two plus two plus two and two four, ठीक है, टू एंड टू, ये तो फोर है ना, फोर, फोर एंड टू है, तो टू अपॉन में टू प्लस फोर, तो ये सिक्स आ जाएगा, सिक्स थ्री टू से टू कट जाएगा तो वन एम्पियर करंट आ जाएगी इसमें। तो इस वाले में वन एम्पियर करंट जाएगी, तो रिमेनिंग करंट इसी में जाएगी टू एम्पियर, ये वन इसमें जा रहा है, टू एम्पियर इधर जा रहा है, वापस इसमें थ्री एम्पियर चला जाएगा। तो हमें पोटेंशियल डिफरेंस पूछा है दिस ए माइनस बी में से, ठीक है ना। तो मतलब ए यहां पर है, देखो ए यहां पर है और बी यहां पर है बेटा। तो V A minus V B पूछा है, तो V A minus V B कितना आएगा, देखिए V A minus V B निकालो, तो आपको स्टडी यहां से करनी है, ऐसे चलते हुए जाना है, ठीक है। तो V A minus V B कितना आएगा, one into two I into R, है ना, one into I into R, right, one into two plus यहां तक आ गए, फिर थ्री इंटू टू, ठीक है, I into R three into two, तो one into two plus three into two, तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, three into two six, six plus two eight, eight volt इसका बेटा करेक्ट आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो करेक्ट ऑप्शन आ जाएगा इसका एट वोल्ट। चलिए बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 63। देखिए, a 5 microfarad capacitor is charged fully by 220 volt supply. It is then disconnected from the supply and is connected in series to the another uncharged 2.5 microfarad capacitor. If the energy change during the charge redistribution is x by 100 joule, then the value of x to the nearest integer is. Energy change का पूछा है अपन से, तो एनर्जी चेंज का मतलब सीधा सीधा है एनर्जी लॉस ही है ये। और एनर्जी लॉस की अगर अपन बात करें बेटा, तो एनर्जी लॉस कितना आएगा यहाँ पर, वो वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है बेटा। ठीक है, तो चलिए देखो, पहला कैपेसिटर 5 माइक्रोफैरेड है, दूसरा है 2.5 माइक्रोफैरेड और वोल्टेज पहले वाले का 220 और ये अनचार्ज था। तो एनर्जी लॉस आप जानते ही हो, C one C two upon में two, C one plus C two into V one minus V two का होल स्क्वायर होता है। सी वन कितना बेटा 5 माइक्रो के अंदर है, चलिए माइक्रो में आंसर आ जाएगा उस केस में। तो 5 सी वन सी टू है 2.5 अपॉन में two, C one plus C two, तो ये आ जाएगा seven point five, five and two point five into V one minus V two का होल स्क्वायर मतलब 220 का होल स्क्वायर। और माइक्रो में है तो ten to the power minus six आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पे सी वन सी टू, यहाँ पे सी वन प्लस सी टू, तो एक माइक्रो तो यहाँ से कैंसिल आउट हो जाएगा बेटा। तो ये आ जाएगा 3 टाइम्स, ठीक है, और बाकी यहाँ पर आ जाएगा फाइव बाय सिक्स, और ये वैल्यू बेटा two twenty into two twenty into ten to the power minus six, correct. इसको कट करें हम तो 110, यहाँ से आपके पास ये वैल्यू आ जाएगी, आ, ये भी 110 ही है और ये 10 हो जाएगा, ठीक है, 10 हो गया तो ये 10 10, ये टेन टू द पावर 4 बचेगा, तो ये हमारे पास वैल्यू आ जाएगी 11 इंटू इलेवन बाई थ्री इंटू में ten to the power minus four, right. Hundred भी है डिवाइड के अंदर, तो बेटर ये रहेगा कि 100 इसमें से यहाँ से सेटल कर लेते हैं, 11 into eleven by three hundred into में ten to the power minus two, right. तो 11 इंटू इलेवन कितना आएगा, 11 इंटू इलेवन आएगा 121 बाई थ्री इंटू में ten to the power minus two, और 100 भी है डिवाइड में, इसको भी रखना है। 3 से कट करोगे बेटा तो 4, फिर 0, 1 का 0, फिर 3, पॉइंट में 3, 40.3 अपॉन में 100 into ten to the power minus two आ रहा है। इसका मतलब ये आ जाएगा zero point, zero point 403 अपॉन में 100, ठीक है, ये वैल्यू आ रही है देखिए, ठीक है। तो 0.403 अपॉन में 100, तो इसका मतलब x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 0.403 या 0.40 जो भी है, अप्रोक्सीमेटली ये वैल्यू यहाँ पर अपन फाइंड कर लेंगे, ठीक है। तो ये था सिंपल सा क्वेश्चन। देखो अप्रोच वही है, उसी टाइप का क्वेश्चन है एनर्जी लॉस से रिलेटेड। अब आप देख लीजिए खुद कि ये क्वेश्चन कितनी बार पूछा गया है, है ना, सेम पैटर्न पे क्वेश्चन कितनी बार पूछा गया है, तो प्लीज आप इस आर्टिकल को अच्छे से कवर करें। ओके, ये हो गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बेटा। An electrical power line having a total resistance of 2 ohm delivers 1 kilowatt at 220 volt. The efficiency of the transmission line is approximately. तो हमें एफिशिएंसी यहाँ पर ट्रांसमिशन लाइन की फाइंड आउट करनी है। तो देखिए बेटा, सप्लाई जो है यहाँ पर, जो पावर ये डिलीवर कर रहा है, सप्लाई यहाँ से सप्लाई हो रही है, जो ये पावर डिलीवर कर रहा है वो हमें दे रखा है 1000 वोल्ट, और कितना वोल्ट की सप्लाई कर रहा है बेटा, ये सप्लाई कर रहा है जी 220 वोल्ट, ठीक है। तो इतनी सप्लाई दे रहा है, पावर आपको दे रखी है, वोल्टेज भी आपको दे रखा है, और ये जो लाइन आपको नजर आ रही है, इस लाइन का टोटल रेजिस्टेंस 2 ओम है। तो ये लाइन कितना पावर कंज्यूम करेगी, है ना, हीट की फॉर्म में जो कन्वर्ट कर देगी, वो लॉस की तरह ही कंसीडर करेंगे अपन। तो लॉस हम फाइंड आउट करेंगे यहाँ पर। तो इनपुट पावर जो है वो तो 1000 वोल्ट है, और power consumed by the transmission line या जो हीट डिसिपेशन है, है ना, रेट जो है उसका, वो कितना आएगा, वो आ जाएगा I square into R. R की वैल्यू बेटा हमारे पास 2 ओम है, लेकिन करंट नहीं पता है। करंट आप फाइंड कर सकते हो, पावर पता है, वोल्टेज पता है, तो करंट कितना आएगा, P बराबर V into I, then I equals to P by V। तो करंट कितना आया, 1000 अपॉन में 220, ये करंट आ गई बेटा। तो करंट का स्क्वायर करना है हमें, तो 1000 अपॉन में 220 का होल स्क्वायर इंटू में रेजिस्टेंस कितना है, 2 ओम है, इसके कट कर दो, ये 11, ये 50 आ गया, ठीक है। तो 50 बटा 11, तो ये लगभग लगभग हमारे पास आ जाएगा 2500 और ये 121 इंटू में 2, 5000 बटा में 121 आ गया। ये पावर आ चुकी है जो कि कंज्यूम हो रही है ट्रांसमिशन लाइन के थ्रू, और पावर कितनी डिलीवर कर रही है, 1000 वोल्ट। तो पावर फिर आउटपुट में कितना मिलेगा, तो ये कंज्यूम कर रहा है इतना, तो पी आउटपुट जो है वो P in minus P loss, वही पी आउट आएगा ना। तो पी आउट आ गया बेटा हमारे पास 1000 माइनस 5000 अपॉन में 121, ठीक है, 121 ये वैल्यू आ चुकी है यहाँ पर। इसको अब अपन सॉल्व करते हैं तो 121,000 माइनस 5,000 अपॉन में 121, इसको सब्ट्रैक्ट करो बेटा तो 0 0 0, ठीक है, then ये 6 आ गया, ये 1 आ जाएगा और ये भी 1 आ जाएगा, ठीक है। तो ये सही किया मैंने, और अपॉन में 121, तो ये P output है और P input कितना था, 1000 था। तो एफिशिएंसी कैसे फाइंड आउट की जाती है, P output upon P input into 100। तो P out हमारे पास आ चुका है, P input के लिए आपको वैल्यू रखनी है, P input कितना था, 1000 है, रख दीजिए 1000 और इनटू में 100 करना आपको, 1000 से 1000 कैंसिल आउट हो गया बेटा। तो हमारे पास जो वैल्यू I which is 116 into hundred upon में 121। तो 121 को अगर आप 11600 में डिवाइड करोगे बेटा तो रफली कितनी वैल्यू आएगी, क्या 100 आएगी? नहीं, 100 नहीं आएगी, 100 से कम आएगी वैल्यू बेटा। तो अगर आप 11600 में 121 से डिवाइड करोगे तो 9 से अगर मैं कट करूं तो 9, आ, ये 18 और ये ठीक है, तो 1089 आ गया, ठीक है, ठीक है, तो 1089 आ गया 9 टाइम्स। तो इसको 1160 में से सब्ट्रैक्ट करोगे तो कितना आएगा, 1 आएगा, 10 9 1 आ गया, और यहाँ से 5 माइनस 8 मतलब 7 आ चुका है, 71, राइट, 71 एंड 0, तो 71 एंड 0 और 121 सही है। तो 121 को अगर आप 6 से मल्टीप्लाई कर दें तो 6, ये 12 और 6 1 7, तो रफली देखा जाए तो 96% के आसपास वैल्यू आ रही है यहाँ पर I think, ठीक है। तो 64 का जो करेक्ट ऑप्शन जो है बेटा वो फर्स्ट हो जाएगा, 96% के अराउंड ये वैल्यू आ जाएगी। तो मेन कॉन्सेप्ट क्या था इस क्वेश्चन का कि आपको इनपुट पावर दे रखी थी, उसकी हेल्प से आपने करंट फाइंड आउट कर ली, वोल्टेज भी दे रखा था, और करंट की हेल्प से आपने जो ट्रांसमिशन लाइन है उसका जो रेजिस्टेंस गिवन है उसमें जो कंज्यूम्ड पावर है वो भी आपने निकाल ली। तो पी इनपुट जो आपने दिया था और जो कंज्यूम्ड पावर है उसको सब्ट्रैक्ट कर दोगे उसमें से तो पी आउटपुट आ जाएगा आपके पास, आउटपुट पावर जो है वो बचेगी, वो आ जाएगी, और P output upon P input into 100 कर देंगे तो आपके पास एफिशिएंसी आ जाएगी, ठीक है बेटा। तो सिंपल एफिशिएंसी बेस्ड क्वेश्चन था ये। 65 पे आ जाइए। Two capacitors of capacitances C and 2C are charged to potential differences V and 2V respectively. These are then connected in the parallel in such a manner that the positive terminal of one is connected to the negative terminal of the cap-, other capacitor. The final energy of this configuration is. तो इस कॉन्फ़िगरेशन की फाइनल एनर्जी कितनी है, ठीक है। तो बेटा अगर फाइनल एनर्जी की बात हो रही है, देखो दो कैपेसिटर आपके पास, ठीक है, इस पे V volt है और CAPACITANCE इसका C। दूसरा कैपेसिटर जो है आ, इसका CAPACITANCE 2C है, लेकिन पॉजिटिव नेगेटिव से कनेक्ट करना है, ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है, ये, ये नेगेटिव है, ये पॉजिटिव है, तो इसके, इसका मतलब इसके अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो बेटा माइनस का टू we है। समझ गए बात को? This minus this is minus two V, this minus this is V. और इन दोनों को अटैच करने के बाद हमसे पूछा कि फाइनल एनर्जी कितनी है सिस्टम की, तो फाइनल एनर्जी हमें फाइंड आउट करनी है, वो कोई बड़ा इशू नहीं है। क्यों? क्योंकि अगर आप इन दोनों को अटैच कर दोगे तो कॉमन पोटेंशियल कितना आएगा, तो कॉमन पोटेंशियल हम जानते हैं VC equals to C one V one plus C two V two upon में C one plus C two. C one V one कितना आएगा, C into V plus C two V two कितना आएगा, टू सी इंटू माइनस का टू we upon में C one plus C two, two C plus C मतलब थ्री सी। तो कॉमन पोटेंशियल कितना है देखिए, सी वी ये आ जाएगा माइनस का फोर सी वी, तो माइनस का थ्री सी वी आ गया इधर, है ना, four minus one three C V upon में थ्री सी, तो वैल्यू कितनी आ गई, माइनस का वी आ गया। आया कि नहीं आया? तो पोटेंशियल डिफरेंस जो है वो माइनस का वी आया, कोई इशू नहीं है। तो अब जो एनर्जी है इस कैपेसिटर पर वो कितनी आएगी, पोटेंशियल डिफरेंस माइनस we है तो क्या दिक्कत हुई, हाफ सी माइनस we का स्क्वायर we square ही आएगा, और इसकी एनर्जी कितनी आएगी, हाफ टू सी इंटू में we square, we कितना आ गया माइनस we, squaring करोगे तो we square ही आएगा, उसमें कोई इशू नहीं है। तो यहाँ पे इन दोनों को अगर मैं सम कर दूं बेटा, बेटा तो हाफ सी वी स्क्वायर तो कॉमन आ रहा है, टू प्लस वन थ्री हो जाएगा, तो three by two C V square इसका आंसर आ जाएगा। तो करेक्ट ऑप्शन कौन सा है बेटा, 65 का फर्स्ट। ठीक है, तो ये सिंपल सा क्वेश्चन था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, A galvanometer of resistance G is converted into a voltmeter of range 0 to 1 volt by connecting a resistance R1 in series with it. ठीक है, तो मतलब एक गैल्वेनोमीटर है, इसका रेजिस्टेंस G है और इसको वोल्टमीटर में कन्वर्ट करना है तो आपको R1 resistance के साथ कनेक्ट करना पड़ा। इसका मतलब इन दोनों टर्मिनल्स के क्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस कितना है, V1 है, आ, सॉरी 1 है, 1 वोल्ट, कितना 1 वोल्ट है इन दोनों टर्मिनल्स के क्रॉस। कब? जब इसमें करंट कितनी जा रही है, आईजी जा रही है। इसका मतलब आईजी और ये दोनों सीरीज के अंदर हैं, तो आईजी इंटू में G plus R one, potential difference आ गया, वो एग्जैक्टली 1 वोल्ट के इक्वल होगा, होगा। अब क्या करें आगे देखिए, by connecting a resistance R1 in series with it, the additional resistance that should be connected in series with R1 to increase the range of the voltmeter to 0 to 2 volt. मतलब इस R1 के साथ अब आपको क्या करना है, एक और रेजिस्टेंस कनेक्ट करना है, मान लीजिए वो R2 है, ताकि अभी जो रेंज है ना ये 2 वोल्ट तक हो जाए। इसका मतलब अब इसके लिए अगर मैं इक्वेशन लिखूं तो मैं क्या लिखूंगा, IG bracket में G plus R1 plus R2 is equal to 2 volt.
और हमसे ये पूछा है कि जो are to है उसकी वैल्यू किसके इक्वल होगी बेटा, जी के इक्वल होगी, है ना। तो ये वैल्यू वैल्यू हमसे पूछी है यहाँ पर। अब ये वैल्यू हमें यहाँ पर कैलकुलेट करनी पड़ेगी, ठीक है। इन दोनों इक्वेशन की हेल्प से हमें फाइंड आउट करना है बेटा। तो आप क्या करें, आईजी हमें नहीं रखना है यहाँ पर, तो इन दोनों इक्वेशन को आप डिवाइड कर दीजिए। अब जब आप डिवाइड करोगे, इसमें नीचे वाले में ऊपर वाले को डिवाइड करोगे तो क्या आएगा, G plus R one plus R two upon में G plus R one is equal to two by one. तो यहां से G plus R one plus R two is equal to two G plus two R one. यहां से are to की वैल्यू देखो कितनी आई, ये टू जी इधर जी है तो जी बचेगा, आ, इधर टू are one है तो इस तरफ आर वन बचेगा केवल। तो वैल्यू कितनी आ गई are to की, जी प्लस आर वन। तो इसमें करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा बेटा, फर्स्ट हो जाएगा, 66 का फर्स्ट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें, क्वेश्चन नंबर 67 बेटा, ठीक है। Two wires of same length and thickness having specific resistance 6 ohm centimeter and 3 ohm centimeter respectively are connected in parallel. The effective resistivity is rho ohm centimeter. The value of rho to the nearest integer is. ठीक है, तो दो वायर्स हैं बेटा आपके पास, ठीक है, और इन दोनों वायर की लेंथ जो है वो भी सेम है और थिकनेस भी सेम है, इसका मतलब एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन भी सेम है, ठीक है। तो A area of cross section है, इसका भी सेम है ए, लेंथ भी एल है बेटा। इफेक्टिवली ये जो वायर है, इफेक्टिवली ये जो वायर है, ये दोनों वायर्स मिल करके एक वायर को फॉर्म करेंगे और उसकी रेजिस्टिविटी हमसे पूछिए। इफेक्टिव रेजिस्टिविटी जो है सर्किट की या इन दोनों वायर्स के लिए वो रो है बेटा। आ, इस वाले की है 6, इस वाले की है 3। अब ये दोनों पैरेलल में है बेटा, तो पैरेलल कॉम्बिनेशन के अकॉर्डिंग बात करें तो आ, इस कॉम्बिनेशन का जो रेजिस्टेंस आएगा उसको हम लिख सकते हैं one upon R is equal to one upon R one. One upon R one की बात करें तो आर होता है rho L by A, rho is 6, L is L, area is A, plus again one upon R two, rho L by A, rho is 3, L is length, area of cross section is A. और ये जो वन अपॉन are है ये इसके अकॉर्डिंग रेजिस्टेंस आप लिख सकते हो। तो वन अपॉन are कितना आएगा, वन अपॉन are, are मतलब आ जाएगा रो, एल लेंथ है इसके लिए सेम रहेगा वो तो, और एरिया बेटा 2 टाइम्स हो जाएगा, ठीक है, दोनों का एरिया सम हो जाएगा, A one plus A two हो जाएगा यहाँ पर। तो हमें रो की वैल्यू पूछी यहाँ पर, देखो A by L, A by L, A by L cancel out हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारे पास वैल्यू आ गई one by six plus one by three equals to two by rho, six LCM आ गया, तो ऊपर वन प्लस थ्री का टू आ जाएगा, ये टू बाय रो आ गया, three, uh, two plus one three, three और ये टू बचेगा, तो रो इक्वल्स टू कितना आ गया, 4 आ जाएगा, है ना। तो करेक्ट ऑप्शन क्या आ जाएगा इसका, 4। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें।
देखिए, Consider a 72 centimeter long wire AB as shown in the figure. The galvanometer jockey is placed at P on AB at a distance x centimeter from A. The galvanometer shows zero deflection. The value of x to the nearest integer is. आपको x की वैल्यू पूछी है अगर गैल्वेनोमीटर जीरो डिफ्लेक्शन देता है बेटा, तो अगर गैल्वेनोमीटर जीरो डिफ्लेक्शन देता है तो उस केस में आप आ, जो मीटर ब्रिज वाला जो कॉन्सेप्ट है वो लगा सकते हो, लेकिन ये ध्यान रखना यहाँ पर जो लेंथ है वो 72 सेंटीमीटर है। तो अगर ये x है तो रिमेनिंग जो लेंथ है वो 72 माइनस एक्स हो जाएगा। बाकी अप्रोच सेम रहेगी, जैसे 12 अपॉन में x is equal to 6 by 72 minus x, और x की वैल्यू हमसे पूछी है बेटा, यहाँ से इससे कट गया 2 आ जाएगा, इसको इधर मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये 4 144 आ गया, minus two x is equal to यहाँ पे x आ जाएगा, ठीक है, x इधर मल्टीप्लाई आ गया, three x is equal to one forty four, then x is equal to आ गया बेटा one forty four by three. तो इसको अगर आप कट करोगे, 4 से कट होगा 3 और ये 8, तो x की वैल्यू जो है वो 48 सेंटीमीटर बेटा हमारे पास आ जाएगी, ठीक है। तो ये काफी सिंपल सा क्वेश्चन था, लेकिन ये मीटर ब्रिज वाला ही क्वेश्चन है, उसी टाइप का क्वेश्चन है, बस लेंथ जो है वो 100 से 78, 72 कर दी, तो x है तो नेक्स्ट जो ये जो रिमेनिंग जो लेंथ है वो 72 माइनस एक्स हो जाएगी बेटा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। In the experiment of Ohm's law, a potential difference 5.0 volt is applied across the end of a conductor of length 10.0 centimeter and diameter of 5.0 mm. The measured current in the conductor is 2.00 ampere. The maximum permissible percentage error in the resistivity of the conductor is. तो रेजिस्टिविटी में मैक्सिमम परमिसिबल एरर पूछा है हमसे बेटा। V is equal to I into R होता है, ठीक है, और R होता है बेटा rho L by A, A होता है पाई आर स्क्वायर या pi D square by 4, है ना। तो यहां से अगर आप इसको रो की वैल्यू फाइंड आउट करो तो रो की वैल्यू देखो कितनी आएगी, आ, pi D square by 4 उधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है, v के साथ, और जो करंट है वो डिवाइड में आ जाएगा और लेंथ भी डिवाइड में आ जाएगा। यहाँ पे वेरिएबल कौन कौन है, या ये कहो कि एरर किस किस के अंदर है, डी में है, वी में है, आई में है और एल में है, ठीक है। तो अगर आपको रो में परसेंटेज एरर फाइंड आउट करना है बेटा तो del rho by rho into hundred is equal to, ये पाई बाय 4 तो कांस्टेंट हट जाएगा, डी स्क्वायर का आ जाएगा 2 delta D by D, D is the diameter, है ना, इंटू हंड्रेड प्लस we का आ जाएगा delta V by V into hundred plus I ऊपर जाएगा नेगेटिव लेकिन वो पॉजिटिव हो जाएगा, मैक्सिमम परमिसिबल एरर की बात हो रही है तो delta I by I into hundred plus L भी ऊपर जाएगा, ठीक है, तो उसके लिए भी delta L by L into hundred.
ठीक है, तो ये सिंपल सा क्वेश्चन है, इसको अब आपको सॉल्व करना है और ये वैल्यू आपको फाइंड आउट करनी है बेटा। तो यहाँ से सबसे पहले चीज देखते हैं अपन कि जो डेल्टा डी है वो कितना है। देखो डायमीटर जो है इसका वो five point zero zero M M है, तो डेल्टा डी कितना है यहाँ पर, जो परमिसिबल एरर है ना बेटा वो लीस्ट काउंट के अकॉर्डिंग दिया जाता है। तो डी की जो वैल्यू वो तो 5.00 है, लेकिन जो डेल्टा डी है ना यहाँ पर वो आ जाएगा 0.01 एम एम। तो डेल्टा डी की वैल्यू आप क्या रखोगे, 0.01 एम एम, और डी की वैल्यू रखोगे 5.00 एम एम। डेल्टा वी की बात करें तो डेल्टा वी आ जाएगा 5.0 के अकॉर्डिंग, तो वी की तो वैल्यू आ जाएगी 5.0 और डेल्टा वी यहां से कितना आ जाएगा 0.1 वोल्ट। तो डेल्टा वी की वैल्यू रखनी है 0.1 वोल्ट और वी की वैल्यू 5.0। नेक्स्ट है delta I by I. Delta I, I की वैल्यू देखिए कहां पे, ये देखो ये करंट, तो डेल्टा आई की वैल्यू यहां से कितनी आ जाएगी, देखो आई तो है हमारे पास 2.00 एम्पियर और डेल्टा आई बेटा इसके अकॉर्डिंग आ जाएगा 0.01 एम्पियर, लीस्ट काउंट के अकॉर्डिंग, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग आप डिसाइड कर सकते हो। एंड नेक्स्ट है लेंथ। लेंथ बेटा 10 सेंटीमीटर, राइट, 10 सेंटीमीटर लेंथ है यहाँ पर, और इसमें भी दे रखा है देखो लेंथ 10.0 सेंटीमीटर, एक्चुअल में 10.0 सेंटीमीटर बेटा, यहाँ पर हिंदी में करेक्शन है 10.0 centimetre. So delta L is equal to zero point one, zero point one centimetre, ठीक है, 0.1 सेंटीमीटर एंड एल की वैल्यू कितनी है 10.0 सेंटीमीटर। तो डेल्टा एल की जगह 0.1 सेंटीमीटर रख देना आप, और एल की वैल्यू 10.0 सेंटीमीटर जब आप रखोगे बेटा, उस वैल्यू के अंदर, उस फॉर्मूला के अंदर जो हमने फाइंड आउट किया उसके अंदर वैल्यू रखोगे आप, तो आपके पास जो आंसर है वो आ जाएगा 8.4, ठीक है। बाकी कैलकुलेशन और कुछ नहीं है, कॉन्सेप्ट बस इतना सही है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें। A parallel plate capacitor has plate area 100 meter square and plate separation of 10 meter. The space between the plates is filled up to a thickness of 5 meter with the material of, uh, dielectric constant 10. The resultant capacitance of the system is X picofarad. Value of epsilon naught आपको given है, the value of X to the, uh, nearest integer is, है ना, तो इसकी वैल्यू अप्रोक्सीमेटली हमें बतानी है कितनी आएगी, ठीक है। तो ये भी सिंपल सा क्वेश्चन देखा जाए, बाकी कैलकुलेशन है इसमें, वो फुली कैलकुलेशन है और कुछ नहीं है। तो CAPACITANCE कितना आएगा, एप्सिलॉन not a upon में D minus T plus T by K, ये फॉर्मूला आपको लगाना है बेटा। एप्सिलॉन not की वैल्यू आपको दे रखी है eight point eight five into ten to the power minus twelve, area आपको गिवन है 100 मीटर स्क्वायर, तो 100 आ जाएगा। डी जो प्लेट, अ, जो सेपरेशन जो है गैप, गैप जो है बेटा वो आपको दे रखा है 10 मीटर, तो ये 10 रख दीजिए। माइनस जो आपने स्लैब इसके अंदर इंसर्ट किया था, space between the plates is filled up to a thickness of 5 metre, तो टी की वैल्यू 5 है plus 5 by dielectric constant जो है मीडियम का वो 10 है, तो 5 बाई के आ जाएगा यहाँ पर। तो ये 5, ये 1 बाई टू बचेगा, 5, अ, 10 माइनस 5 5 बचा, तो 5 प्लस 1 बाई टू अगर हम सम करेंगे तो वो 11 बाई टू आ जाएगा, ठीक है। 11 बाई टू तो 2 ऊपर चला जाएगा, इसको काट दो, 11 बाई टू तो 2 ऊपर आ गया बेटा, ठीक है। बाकी ये कैलकुलेशन है इसमें फुली, और कुछ नहीं है। आंसर हमें एक्स पिको फैरेड, तो पिको फैरेड मतलब ten to the power minus twelve, तो पिको के अंदर आ गया। बाकी बेटा ये eight point eight five into hundred है और इंटू टू भी है, राइट, और डिवाइड में 11 भी है। तो 8.11 से अगर आप कट कर दो रफली तो ये कितना आएगा यहाँ पर, यहाँ पे ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट पॉइंट फाइव, पॉइंट एट के राउंड आएगा। और पॉइंट एट और ये 2 अगर हम देखें तो ये, अ, 1.6 के राउंड आएगा, और 1.6 को अगर आप 100 से मल्टीप्लाई कर दोगे बेटा तो 160 के राउंड आएगा। तो रफली अगर आप इसको पूरी तरह से कैलकुलेट करोगे तो इसका आंसर आ जाएगा बेटा 161, ठीक है, एग्जैक्ट अगर आप इसको कैलकुलेट करोगे तो। बाकी कुछ भी नहीं है, सिंपल, अ, फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन था ये। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें। The voltage across the 10 ohm resistor in the given circuit is x volt. The value of x to the nearest integer is, x का मान बताना है। तो 10 ओम रेजिस्टर आपको, रेजिस्टेंस आपको दिख रहा होगा, ये 10 ओम रेजिस्टेंस है, इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस बताना है। ये 170 वोल्ट है, ये भी बड़ा आसान सा क्वेश्चन है बेटा। तो 50 एंड 20 जो कि दोनों पैरेलल में हैं आपके पास, 50 और 20 का पैरेलल के अंदर कितना आ जाएगा, 50 इंटू 20 अपॉन में 50 प्लस 20 मतलब 70, ये आ जाएगा बेटा 100 बाई 7। तो ये जो रेजिस्टेंस है वो 100 बाई 7 के इक्वल है, राइट। अब आपको 10 ओम रेजिस्टर के अक्रॉस, अ, जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो आपको कैलकुलेट करना है, ठीक है। इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस आपको कैलकुलेट करना है, तो आप पोटेंशियल डिवाइडर रूल लगा सकते हो सिंपली। तो 10 ओम के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस कितना आएगा, V is equal to total कितना आया 170 इंटू में 10 अपॉन में this 10 plus this resistance and this one is 100 by 7, ठीक है। इसको, अ, आपको सॉल्व करना पड़ेगा यहाँ पर। तो देखो ये कितना आएगा, 170 इंटू 10 अपॉन में ये, अ, 70 प्लस 100 मतलब 170 आ गया और 7 ऊपर चला जाएगा बेटा, इससे कैंसिल आउट हो गया। 7 इंटू 10 कितना आ जाएगा, 70 आ जाएगा। तो इसका करेक्ट ऑप्शन, करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा बेटा, 70 वोल्ट, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं बेटा, क्वेश्चन नंबर 72। देखिए, The circuit shown in the figure consists of a charged capacitor of capacity 3 microfarad and a charge of 30 microcoulomb. At the time t equals to 0 when the key is closed, the value of the current flowing through the 5 mega ohm resistor is x microampere, right? तो इस रेजिस्टेंस में से जो करंट फ्लो होगी उस करंट की वैल्यू हमसे पूछी है। वैसे करंट की वैल्यू x micro ampere में है, x की वैल्यू आपको बतानी है, लेकिन कब? जैसे ही आप की को क्लोज करते हो उसी इंस्टेंट पे। तो अगर आप गौर से देखो यहां पर CAPACITANCE 3 माइक्रोफैरेड है, चार्ज 30 माइक्रोकूलम है, तो इनिशियल जो पोटेंशियल डिफरेंस है कैपेसिटर की प्लेट्स के अक्रॉस वो कितना आएगा? Delta V equals to Q by C, क्योंकि Q equals to C V होता है या C डेल्टा V होता है, तो delta V equals to Q by C। यहां से बेटा पोटेंशियल डिफरेंस अगर कैलकुलेट किया जाए, Q की वैल्यू 30 माइक्रोकूलम है और C की वैल्यू 3 माइक्रोफैरेड है, तो वोल्टेज आ गया 10 वोल्ट। मतलब प्लेट्स के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस 10 वोल्ट है, मतलब इस पॉइंट का पोटेंशियल और इस पॉइंट का पोटेंशियल जो है ये तो सेम आएगा ना, ये तो वायर सेम है, तो इस रेजिस्टेंस के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस एग्जैक्टली 10 वोल्ट के बराबर होगा टी बराबर 0 पर। तो अगर उस समय अगर 10 वोल्ट के बराबर इसके अक्रॉस अगर पोटेंशियल डिफरेंस है तो इस रेजिस्टर में जो करंट फ्लो होगा I is equal to delta V by R के इक्वल होगा बेटा। डेल्टा V की वैल्यू 10 है, R की वैल्यू 5 मेगा ओम है, मेगा मतलब 10 टू द पावर 6, ये ऊपर चला जाएगा 10 टू the power minus 6, इससे कट करोगे बेटा तो 2 into ten to the power minus six ampere, मतलब 2 माइक्रो एम्पियर इसका बेटा करेक्ट आंसर आ जाएगा। तो x की वैल्यू ऑप्शन से पूछी है तो क्या आंसर आ जाएगा? केवल 2। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलें, क्वेश्चन नंबर 73 बेटा। तो 73 के लिए आप पढ़िए जरा। A current of 10 ampere exists in a wire of cross sectional area of 5 millimeter square with a drift velocity 2 into 10 to the power minus 3 meter per second. The number of free electrons in each cubic meter of the wire is, मतलब आपको इलेक्ट्रॉन्स की कंसंट्रेशन पूछी है बेटा इस क्वेश्चन के अंदर। As we know I is equal to N E A V D, right? हमें N की वैल्यू यहां से फाइंड आउट करनी है बेटा। करंट की वैल्यू 10 एम्पियर हमें मालूम है, N की वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है। E इलेक्ट्रॉन का चार्ज है वो 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb के इक्वल होता है। एरिया 5 मिलीमीटर स्क्वायर है, इसको आप लिख सकते हो 5 into ten to the power minus six, क्योंकि millimetre ten to the power minus three metre होता है, इसका स्क्वायरिंग भी हो रहा है तो ten to the power minus six आ गया मीटर क्यूब के, मीटर स्क्वायर के अंदर, सॉरी हाँ ठीक है सही किया, five into ten to the power minus six आ जाएगा, सही है, कोई दिक्कत नहीं है। और इंटू में वीडी, ड्रिफ्ट वेलोसिटी आपको two into ten to the power minus three given बेटा, और यहां से आपको एन की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, राइट। तो एन की वैल्यू यहां पे देखिए बेटा, 10 is equal to N 1.6 point six into five into ten, तो 5 इंटू टू मतलब 10 हो गया, तो ये 16 आ जाएगा और ये हट गया यहां से। ये देखो 6 एंड 3 9 आ गया, 9 एंड 9 ये आ जाएगा ten to the power minus twenty eight, ठीक है, क्योंकि ये नाइन आ जाएगा, नाइन एंड नाइन आ जाएगा एटीन, तो ट्वेंटी एट आ गया। और यहां से बेटा अगर हम देखें तो एन बराबर आ चुका है टेन बाय सिक्सटीन और ये आ जाएगा ten to the power twenty eight. इसको फर्दर सॉल्व करो आप तो रफली हमें यहाँ पर वैल्यू निकालनी है। वैसे ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव दे रखा है तो क्यों ना हम इसमें से तीन जीरो बाहर ले लें, ten to the power twenty five आ गया और इसको सोलह से आपको डिवाइड करना है बेटा, ठीक है। तो सोलह से डिवाइड करोगे तो सिक्स आ जाएगा, ठीक है, एंड then, uh, four बचेगा, forty, sixteen into two thirty two, eighty and five, six twenty five into ten to the power twenty five, ये इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर बेटा, a parallel plate capacitor whose capacitance C is equal to 14 picofarad is charged by battery to a potential difference V equals to 12 volt between its plates. Charging battery is now disconnected and a porcelain plate with K equals to 7 is inserted between the plates. Then the plate would oscillate back and forth between the plates with a constant mechanical energy of this picojoule. Friction को अज्यूम नहीं किया यहाँ पर, इग्नोर किया गया है। तो हमसे ही पूछा है कि मैकेनिकल एनर्जी कितनी है उस स्लैब की, ठीक है। तो एक बार ध्यान से देखिएगा इधर, जैसे ये कैपेसिटर है, ठीक है, और कैपेसिटर का CAPACITANCE है सी, और V मतलब 12 वोल्ट से आपने इसको, आ, जो है वो चार्ज कर दिया, ठीक है, चार्ज कर दिया आपने इसको, इस पे सपोज प्लस, इस पर सपोज माइनस चार्ज आ गया। तो इनिशियली अगर मैं आपसे पूछूं कैपेसिटर की एनर्जी कितनी है तो आप एनर्जी बता सकते हो easily, half C V square होगा, सी की वैल्यू हमें दे रखी है, वी की वैल्यू भी दे रखी है, एंड इवन अगर आपसे कोई चार्ज भी पूछे तो इस प्लेट पे जो चार्ज है, चार्ज की वैल्यू क्यू बराबर सी वी के इक्वल आएगा, ठीक है। जैसे ही आप इस, अ, कैपेसिटर की प्लेट्स के बीच में स्लैब इंसर्ट करते हो बेटा, आपने बैटरी को हटा दिया है, इसका मतलब चार्ज हमेशा कंजर्व रहेगा, चार्ज चेंज नहीं होगा, ठीक है। ये पॉजिटिव, ये नेगेटिव, तो यहाँ पे जैसे ही स्लैब को आपने इंसर्ट किया या हल्का सा अंदर शिफ्ट किया तो ये ड्यू टू इंडक्शन यहाँ पर माइनस प्लस चार्ज इंड्यूस हो जाएगा, तो ये माइनस को ये वाला प्लस अपनी तरफ खींचेगा, इस प्लस को माइनस वाला अपनी तरफ खींचेगा, तो स्लैब अपने आप अंदर चली जाएगी। तो जब स्लैब अंदर जाएगी तो स्लैब के पास काइनेटिक एनर्जी आ जाएगी, है ना, स्लैब के पास काइनेटिक एनर्जी आ जाएगी। तो स्लैब कंप्लीटली इस, इन दोनों प्लेट्स के बीच में आ जाएगी, तो इसके पास कुछ काइनेटिक एनर्जी आ जाएगी और मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी होगी उस केस में।
ठीक है। और net force on slab is zero, ये इसके लिए मीन पोजीशन की तरह काम करेगी बेटा। चार्ज में कोई चेंज आया नहीं है, प्लस माइनस, ठीक है। तो अब जब ये स्लैब कंप्लीटली इन दोनों प्लेट्स के बीच में आ चुकी है, तो अब अगर हमसे कोई कहे कि इसका CAPACITANCE कितना है पूरे कैपेसिटर का, तो CAPACITANCE बेटा के टाइम्स सी हो जाएगा, चार्ज एज इट इज वही का वही है क्यू। तो अब इस केस में जो एनर्जी है कैपेसिटर की वो कितनी होगी, यू फाइनल की बात करें तो अब जो एनर्जी है कैपेसिटर की, आप Q square by two C वाला फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हो। तो क्यू बेटा यहाँ पर कितना है, सी वी के इक्वल है, तो क्यू स्क्वायर मतलब C square V square upon two C, but C यहाँ पर अब के टाइम सी हो चुका है, सी से सी कैंसिल आउट हो गया। तो अब इस केस में जो एनर्जी आई बेटा half C V square by K के इक्वल आ गई। पहले एनर्जी ज्यादा थी, अब एनर्जी कम है, इसका मतलब जो एनर्जी में जो डिफरेंस आया ना वो ही इसकी काइनेटिक एनर्जी को रिप्रेजेंट कर रहा है, स्लैब की काइनेटिक एनर्जी को। और यहाँ पर स्लैब के पास कंप्लीटली जो मैकेनिकल एनर्जी है वो काइनेटिक एनर्जी के फॉर्म में कन्वर्ट हो चुकी है बेटा। तो यहाँ पर स्लैब के पास काइनेटिक एनर्जी वही मैकेनिकल एनर्जी को रिप्रेजेंट करेगा, ठीक है। तो एक्चुअल में यहाँ पर जो स्लैब है जिस मैकेनिकल एनर्जी के साथ, आ, बैक एंड फोर्थ मोशन कर रही है बेटा, तो उस मैकेनिकल एनर्जी को मैं लिख सकता हूं initial potential energy of capacitor minus final potential energy of capacitor, which is half CV square minus half CV square by K, और इसे हम लिख सकते हैं half CV square one minus one by K, ठीक है। अब इसे थोड़ा सॉल्व करना पड़ेगा, इस वाले पार्ट को रब कर दूं तो यहाँ से सी की वैल्यू बेटा हमारे पास 14 पीको फैरेड और आंसर पीको जूल में दे रखा है तो उसको एज इट इज वैसे ही रहने देते हैं। तो हाफ सी की वैल्यू बेटा 14 पीको के अंदर इंटू we square, we बेटा 12 है तो 12 का स्क्वायर, अ, 144 आ जाएगा, स्क्वेयरिंग करोगे तो ब्रैकेट 1 माइनस वन बाई के और के की वैल्यू 7 है यहाँ पर, राइट। तो 7 माइनस 1 आ जाएगा 6, तो 6 बाई सेवन आ गया ये, ये 7 आ जाएगा, ये पूरा 6 बचेगा, 6 बाई सेवन, सेवन से 7 कैंसिल आउट हो गया बेटा, ठीक है, 7 से 7 कैंसिल आउट हो गया। तो हमारे पास यहाँ, अच्छा यहाँ पर 6 भी है, तो 144 इंटू सिक्स, इसको मल्टीप्लाई कीजिए आप, ये 24 2, फिर अगेन 24 एंड 2, ये आ जाएगा 26 2 एंड 6 एंड 1, uh, 6 एंड 2 मतलब 8, तो एट सिक्सटी फोर पीको जूल इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। यही इसकी स्लैब की मैकेनिकल एनर्जी होगी बेटा, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं बेटा। हाँ बेटा, question number 75, the equivalent resistance of series combination of two resistors is S. When they are connected in parallel, the equivalent resistance is P. If S is equal to N into P, then the maximum value for N is. ठीक है, मैथमेटिकल क्वेश्चन है बेटा। तो दो रेजिस्टेंस अपन कंसीडर कर लेते हैं, एक तो R1 और एक दूसरा R2। दोनों को अगर आप सीरीज में कंबाइन करोगे तो इक्विवेलेंट कितना आएगा, R1 plus R2, और इसकी वैल्यू हमें S दे रखी है। और जब आप दोनों को पैरेलल में कंबाइन करोगे तो इक्विवेलेंट आ जाएगा R1 R2 upon में R1 plus R2।
और ये वैल्यू जो है वो P को रिप्रेजेंट कर रही है, ठीक है। और हमें यहाँ पर हिंट दे रखा है कि S जो है वो N into P के इक्वल है, तो S जो है वो R1 plus R2 के इक्वल है बेटा, बराबर N into P, P मतलब R1 R2 upon में R1 plus R2। और यहां से हमसे पूछा है कि N की मैक्सिमम वैल्यू कितनी हो सकती है। तो ये जो part R1 plus R2 आपको दिख रहा है, इसको मैं इधर मल्टीप्लाई कर देता हूं R1 plus R2 से, तो स्क्वेयरिंग हो जाएगा। फिर यहां पर वैल्यू कितनी आएगी बेटा, R1 square plus R2 square plus two R one R two is equal to N times R one R two. ये हमारे पास इक्वेशन आ गई यहाँ पर। अब इस वाले पार्ट को इधर ले आइए, तो R one square plus R two square plus two minus N R one R two is equal to zero. अच्छा, रेजिस्टेंस पॉजिटिव होता है, नेगेटिव तो होता नहीं है। और यहां पर इस इक्वेशन में अगर मैं are to square को डिवाइड कर दूं, are to square का भाग दे दूं पूरे में, डिवाइड कर दूं, तो यहां पे क्या आएगा, R one by R two का होल स्क्वायर, ये वन आ जाएगा, ये R one by R two आ जाएगा। तो यहाँ पे R one by R two जो है उसको मैं एक्स कंसीडर कर लेता हूं, तो वैल्यू कितनी आ जाएगी, एक्स स्क्वायर प्लस ये one plus two minus N into X is equal to zero, ठीक है। X is equal to R one by R two है हमारे पास, और एक्स पॉजिटिव भी होना चाहिए। तो ये इक्वेशन एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन रही है, देखिए, और क्वाड्रेटिक इक्वेशन है तो इसमें x की वैल्यू अगर अपन बेटा कैलकुलेट करें तो क्वाड्रेटिक फॉर्मूला लगा सकते हैं आप। तो x is equal to minus b, minus b बोले तो माइनस का two minus n plus minus under root b square, b square बोले तो टू माइनस एन का whole square minus four into a की वैल्यू वन, सी की वैल्यू भी वन है, तो four into one into one four ही बचेगा, by two into one, two into a मतलब वन आ जाएगा यहाँ पर, मतलब टू आ जाएगा। तो ये x की वैल्यू आ चुकी है यहाँ पर, तो x बराबर इसको माइनस को अंदर ले जाइए तो ये n minus two आ गया बेटा, प्लस माइनस अंडर रूट, यहां पर जो ये क्वांटिटी आई है n minus two का whole square minus four by two, ये अंडर रूट के अंदर जो क्वांटिटी है हमें पता है हाइपोथेटिकल तो हो नहीं सकता, इसका मतलब जो अंडर रूट वाली जो क्वांटिटी बेटा वो ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो होना चाहिए, ये मस्ट है, जरूरी है, ठीक है, ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो होना चाहिए। तो इसके लिए अपन टू माइनस एन का होल स्क्वायर माइनस फोर को मैं लिख सकता हूं ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो, करेक्ट। इस फोर को आप इधर ले जाइए, टू माइनस एन, या आप इसको ऐसे भी सेटल डाउन कर सकते हो, टू माइनस एन, ये जैसे टू का स्क्वायर हो जाएगा, तो a minus b, a plus b इस फॉर्म में भी आप इसको लिख सकते हो चाहो तो, नहीं तो आप डायरेक्ट लिख दीजिए। फोर था ये इधर जाएगा तो आ, टू का स्क्वायर है वैसे, तो टू माइनस एन जो है वो greater than equal to plus minus two आ गया, ऐसे तो लिख ही सकते हैं। तो यहां पर अगर मैं एक बार प्लस टू यूज करूंगा तो टू टू कट जाएगा, तो एन की वैल्यू यहां पर कितनी आ रही है देखो, ये two minus n greater than equal to two, तो यहां से बेटा एन जो है वो इस तरफ आ जाएगा और इधर जीरो आ जाएगा। तो इसका मतलब एन की वैल्यू लेस देन जीरो है, लेस देन मतलब नेगेटिव। क्या नेगेटिव हो सकता है? एस बराबर एन टाइम्स पी है बेटा, एस पॉजिटिव पी भी पॉजिटिव होगा, सीरीज पैरेलल कॉम्बिनेशन की बात करें तो एन भी तो पॉजिटिव होना चाहिए, एन नेगेटिव हो नहीं सकता, तो ये तो हो गया गलत। दूसरा केस देखें तो two minus n greater than equal to minus two, ये माइनस टू इधर ले जाइए तो फोर आ गया, is less than, uh, greater than equal to n. तो इसका मतलब एन की जो वैल्यू है वो फोर के या तो इक्वल या उससे लेस होनी चाहिए। समझ में आई ना बात? एन की वैल्यू फोर के इक्वल या उससे कम होनी चाहिए, इसका मतलब एन की मैक्स वैल्यू क्या हो सकती है? फोर हो सकती है बेटा। जिसका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? फोर आ जाएगा। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन था ये। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Four identical rectangular plates with length L two centimetre, breadth B three by two centimetre are arranged as shown in the figure. The equivalent capacitance between A and C is X epsilon naught by D. The value of X is. अच्छा, D जो है ये गैप है बेटा प्लेट्स के बीच का, तो प्लेट्स का ये क्वेश्चन है। ए और सी के बीच में इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस हमसे पूछा है, तो ए यहां पर है, सी यहां पर है बेटा, तो यहां पर पॉसिबल कैपेसिटर कितने बन सकते हैं? देखो एक तो ये वाला जो गैप वाला पार्ट दिख रहा है ना, वो आपको कंसीडर करना है। तीन कैपेसिटर यहां पे बन रहे हैं, तो आप क्या कीजिए, यहां पे ए टर्मिनल बनाओ। अब ए से एक प्लेट कनेक्टेड है ये वाली। अब ये वाली जो प्लेट है ये, आ, यहाँ पे नंबरिंग भी करनी है हमें, ठीक है, तो नंबरिंग करता हूं। देखो मैं आ, यहाँ पे ये वन नंबर, ये टू नंबर, ये थ्री नंबर, ये फोर नंबर, ये फाइव नंबर, ये सिक्स नंबर। साइड वाले में देने का जरूरत नहीं क्योंकि वो कैपेसिटर फॉर्म नहीं करेगा। तो ए जो है वो वन नंबर से कनेक्टेड है यहाँ पर, ठीक है। वन वाली टू के साथ मिलकर कैपेसिटर बना रही है, तो इधर टू कनेक्ट कर दीजिए। टू और थ्री आपस में जुड़े हुए हैं, थ्री वाली फोर के साथ मिलकर कैपेसिटर बना रही है, फोर एंड फाइव आपस में जुड़े हुए हैं, फाइव और सिक्स मिलकर आपस में कैपेसिटर बना रहे हैं। देखो बन गए। अब इस पे, इसके अलावा इसमें कनेक्शन भी देखना है अपन को, ध्यान से देखिएगा। सी जो है वो फोर एंड फाइव से कनेक्टेड है, तो फोर एंड फाइव से सी कनेक्टेड है। यहाँ पे देखो ये सी है, और उसके अलावा जो बी और डी है, जो टू एंड थ्री और जो सिक्स है वो आपस में कनेक्टेड है। टू एंड थ्री और सिक्स ये आपस में इस वे से कनेक्टेड है बेटा। इसका मतलब ये वाला जो कैपेसिटर इसके पैरेलल में है। अगर आप गौर से देखो तो ये वाला जो कैपेसिटर है इसको यूं पलट दो, घुमा दो, तो ये वाला कैपेसिटर एग्जैक्टली इसके पैरेलल में, ये दोनों पैरेलल में है। अगर इनकी कैपेसिटी सी है, इसकी भी सी है, इसकी भी सी है, क्योंकि गैप सेम है तो आइडेंटिकल होंगे, तो सी और सी जो पैरेलल में तो टू सी हो जाएगा। टू सी और सी फिर सीरीज में आ जाएंगे, to C and C series में आएंगे तो सीरीज में कितना आ जाएगा फिर two C into C upon two C plus C मतलब थ्री सी। तो वैल्यू कितनी आ गई टू सी बाई थ्री। तो जो इक्विवेलेंट CAPACITANCE आया बेटा वो two by three into C, C की value epsilon naught, area, area length और ब्रेड्थ आपको दे रखी है, two into three by two आएगा, ठीक है, आ गया epsilon naught A by D. D की बात करें, डी डी दे रखा अपन को, यहां से टू से टू कैंसिल आउट हो गया बेटा, थ्री से थ्री कैंसिल आउट हुआ, तो वैल्यू कितनी आई, two epsilon naught by D. तो यहां से आपको एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करनी थी, तो एक्स की वैल्यू यहां से कितनी आ जाएगी बेटा, टू के इक्वल, और गिवन यूनिट्स में ही अपन को उसके अकॉर्डिंग आंसर देना है, करेक्ट बेटा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। A conducting wire of length L, area of cross section A and electric resistivity rho is connected between the terminals of a battery. A potential difference V is developed between its ends. ठीक है, तो एक वायर दे रखा आपको बेटा, area of cross section A है, लेंथ L है, रेजिस्टिविटी रो है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, और V potential difference आपने इसके क्रॉस लगाया हुआ है, ठीक है, कॉजिंग एन इलेक्ट्रिक करंट, ठीक है। If the length of the wire of the same material, मतलब रेजिस्टिविटी सेम रहेगा, is doubled and the area of cross section is half, the resultant current would be. ये तो सिंपल सा क्वेश्चन है। कहने का मतलब ये हुआ कि सेम वायर लिया आपने, ठीक है, सेम वायर लिया, रेजिस्टिविटी सेम है, मतलब रो, लेंथ को आपने डबल कर दिया, ठीक है, लेंथ क्या कर दिया आपने, डबल कर दिया, देखो टू एल हो गया, तो रेजिस्टेंस क्या आएगा उस वायर का, रो एल टू एल हो गया, अपॉन में एरिया, एरिया को क्या कर दिया, हाफ कर दिया, तो ए बाई टू कर दिया, ए बाई टू, टू ऊपर आ गया। इसका मतलब रेजिस्टेंस कितना है बेटा, four rho L by A के इक्वल आ गया। अब क्या पूछा है, the resultant current would be, तो अब करंट कितनी फ्लो होगी, I is equal to V by R, और R की वैल्यू कितनी बेटा, four rho L by A, तो मतलब V upon में four rho L by A, और इसके अकॉर्डिंग आंसर कौन सा हो जाएगा बेटा, आ, नहीं ये नहीं है, ये फोर्थ ऑप्शन, फोर्थ ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये था सिंपल सा क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, पढ़िए। A, uh, for changing the capacitance of a given parallel plate capacitor, a dielectric material of dielectric constant K is used, which has the same area as the plates of the capacitor. The thickness of the dielectric slab is three by four D, where D is the separation between the plates of the parallel plate capacitor. The new capacitance C dash in terms of the original capacitance C naught is given by the following relation. C naught की टर्म्स में हमें आंसर देना है। तो बेटा C naught की वैल्यू जब वैक्यूम है या जब एयर है तो C naught की value definitely epsilon naught A by D के इक्वल आएगा, कंफर्म है। और जो C dash है वो किसके इक्वल आएगा, एप्सिलॉन नॉट ए अपॉन में D minus T. T thickness है स्लैब की, थिकनेस है स्लैब की, थिकनेस कितनी है यहां पर, थ्री बाई फोर डी है, तो यहां पर आ जाएगा three by four D plus T by K, मतलब three D by four by K, और के तो हमें के ही दे रखा है, यहां पर वैल्यू नहीं दी दे रखी है, तो इसी फॉर्म में हमें लिखना पड़ेगा इसको। तो यहां से इसको थोड़ा सिंपल करो बेटा, एप्सिलॉन नॉट ए अपॉन में D minus three D by four, ये डी बाई फोर आ जाएगा, डी बाई फोर यहां से कॉमन ले लीजिए, ठीक है, यहां से D by four, D by four common आ जाएगा, और यहां पे आ जाएगा one plus three by K, right, three by K. तो ये डी बाई फोर, फोर ऊपर चला गया, Epsilon naught A by D तो यहाँ आ ही गया, 4 ऊपर आ गया, डिवाइड में 1 प्लस थ्री बाई के आ गया। तो epsilon naught A by D जो है एक्चुअल में सी नॉट के बराबर है, तो वहाँ पे वो सी नॉट रख देंगे आप, तो हमारे पास सी डैश की वैल्यू कितनी आएगी बेटा, सी डैश आ जाएगा सी नॉट ऊपर 4 आ गया और डिवाइड में आ जाएगा 1 प्लस थ्री बाई के, तो के प्लस थ्री बाई के के ऊपर चला जाएगा, डिवाइड में आ गया के प्लस थ्री, तो आंसर आ जाएगा फोर सी नॉट के अपॉन में के plus three, four C naught के अपॉन में के प्लस थ्री, तो इसका फर्स्ट ऑप्शन बेटा करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो ये सिंपल सा क्वेश्चन था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें। Five equal resistances are connected in a network shown the figure. The net resistance between the points A and B. बहुत इजी क्वेश्चन है। अगर आपने व्हीटस्टोन ब्रिज के बारे में पढ़ा है, बैलेंस व्हीटस्टोन ब्रिज के बारे में, तो आप दिखते ही इसको पहचान जाओगे कि ये सर्किट किसका है। तो यहाँ पर ए और बी के अक्रॉस आपको पोटेंशियल, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस पूछा है बेटा। तो ये जो आपको ब्रांच नजर आ रही है वाली, अगर आप इसको इस तरफ शिफ्ट कर दो, इस तरफ मोड़ दें बेटा, ठीक है, ध्यान से देखना, ये वाला वायर मैंने बना दिया, फिर ये वाला बना दिया, फिर ये वाला बनाऊँगा अब मैं, ठीक है, आर आर और ये आर, ये तीनों कवर कर लिए। अब ये जो ब्रांच है ना, इसको मैं पलट देता हूँ उधर की तरफ। देखो ये बी है और ये बी वाले वायर को मैंने इधर की तरफ खींच दिया और ये ए आ गया, ये भी आर और ये भी आर। तो अब ये बैलेंस व्हीटस्टोन ब्रिज बना के नहीं बना, देखो R by R one, R by R one, तो ये वाला रेजिस्टेंस कोई काम का नहीं है, रिमूव कर दो। फिर ये दोनों आर और आर सीरीज में टू आर, आर और आर सीरीज में टू आर, ठीक है, तो टू आर और टू आर जो है पैरेलल के अंदर कितना आ जाएगा, आर आ जाएगा। तो फिर हमारे पास करेक्ट ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा बेटा, फोर्थ हो जाएगा। फोर्थ ऑप्शन क्या है, आर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें। In an electrical circuit, a battery is connected to pass 20 coulomb of charge through it in a certain given time. The potential difference between the two plates of the battery is maintained at 15 volt. <clears throat> The work done by the battery is, बेटा कोई भी बैटरी आपको दे रखी है <coughs> और बैटरी के क्रॉस अगर पोटेंशियल डिफरेंस सपोज V है और बैटरी बेटा किसी चार्ज को नेगेटिव टर्मिनल से पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ पुल करके लाती है, खींच के लाती है, तो बैटरी उस दौरान वर्क करती है और वो वर्क डन जो है बेटा W is equal to delta U के इक्वल होता है। ठीक है, पोटेंशियल एनर्जी में चेंज के इक्वल होता है और पोटेंशियल एनर्जी में चेंज कितना आएगा, Q into में delta V, right. U is equal to Q into V होता है, तो delta U equal to Q into delta V, और डेल्टा V किसके इक्वल है बेटा, एग्जैक्टली V के इक्वल है, तो work done by the battery is simply Q into V। और यहाँ पर V की वैल्यू देखो 15 वोल्ट दे रखी है और Q की वैल्यू 20 दे रखी है बेटा, 20 इंटू 15 अगर आप यहाँ पे करोगे तो हमारे पास कितनी वैल्यू आएगी, 300 जूल, है ना, 300 जूल इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। हाँ बेटा क्वेश्चन नंबर 83, An electron with kinetic energy K1 enters between parallel plates of a capacitor at an angle alpha with the plates. It leaves the plates at an angle beta with kinetic energy K2. Then the ratio of the kinetic energy is K1 by K2 will be. तो जैसे मान लीजिए बेटा ये दोनों प्लेट्स इस वे से मैंने अरेंज कर दी, इनके बीच में इलेक्ट्रिक फील्ड होगा, या तो इलेक्ट्रिक फील्ड ऊपर होगा या नीचे होगा, प्लस माइनस के अकॉर्डिंग, वो पता नहीं कैसे है, लेकिन हाँ इलेक्ट्रिक, लेट से इलेक्ट्रिक फील्ड इस तरफ है मान लीजिए, इस तरफ तो कोई इलेक्ट्रिक फील्ड एग्जिस्ट नहीं कर रहा, इसका मतलब इलेक्ट्रॉन पे जो भी फोर्स लगेगा चार्ज पार्टिकल है वो इलेक्ट्रिक फील्ड के अपोजिट लगेगा, लेकिन उसके अलोंग नहीं लगेगा। इसका मतलब इस डायरेक्शन में कोई फोर्स नहीं लगेगा इलेक्ट्रॉन पे, तो इसका मतलब इस डायरेक्शन में एक्सेलरेशन जीरो, इस डायरेक्शन में एक्सेलरेशन जीरो मतलब इस डायरेक्शन वेलोसिटी भी क्या रहेगी, कांस्टेंट रहेगी, ठीक है। मान लीजिए इलेक्ट्रॉन जो है यहां से एंटर करता है बेटा, और इलेक्ट्रॉन सपोज इस तरफ अल्फा एंगल से और we one speed से एंटर करता है, तो इलेक्ट्रॉन पे फोर्स लगता है और इलेक्ट्रॉन का पाथ कुछ ऐसा आता है, देखो यूं आया, और जब ये प्लेट से बाहर निकलता है बेटा तो उस केस में इलेक्ट्रॉन के पास स्पीड मान लीजिए we to है और प्लेट्स के साथ एंगल कितना है, बीटा है, मतलब प्लेट का जो लेवल है ना, जो, जो रेफरेंस लाइन है, इससे ये बीटा एंगल पर निकल जाता है, प्लेट भी तो इसी के अलोंग है, बीटा एंगल पे निकल जाता है। और हमें अच्छे से पता है कि इस तरफ कोई एक्सेलरेशन नहीं है, इसका मतलब इस तरफ वेलोसिटी कांस्टेंट रहेगी बेटा। तो अगर मैं इनिशियली देखूं तो वेलोसिटी का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट या प्लेट के अलोंग जो कंपोनेंट है वो we one cos alpha आएगा, और यहां देखा जाए तो कितना आएगा, we to cos beta आएगा, करेक्ट। तो अगर मैं इनिशियल काइनेटिक एनर्जी के वन की बात करूं तो के वन बेटा half m mass of electron into we one square आएगा, सही है, और के टू जो है वो half m into V two square आएगा। अगर मैं इन दोनों का रेशियो देखूं तो K one by K two definitely V one square by V two square के इक्वल होगा, इसमें भी कोई डाउट नहीं है। और हम ये भी जानते हैं कि we one cos alpha और we to cos beta, ये वाला दोनों इक्वल भी होने चाहिए, है ना। V one cos alpha is equal to V two cos beta, ये दोनों बराबर होने चाहिए, इक्वल होने चाहिए। तो V one by V two कितना आ गया, cos beta by cos alpha ना, तो V one square by V two square कितना आएगा बेटा, यहां से आ जाएगा हमारे पास cos square beta upon cos square alpha. तो इसका करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा बेटा, सेकंड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें। A current of 6 ampere enters one corner P of an equilateral triangle PQR, PQR, okay, having three wires of resistance 2 ohm each and leaves by the corner R. The current I1 in the ampere is, तो I1 आपको यहाँ पे नजर आ रहा होगा, इसमें करंट आपसे पूछिए तो काफी सिंपल क्वेश्चन है ये, करंट डिवाइडर रूल जो है उससे आप इसको सॉल्व कर सकते हो, क्योंकि जो करंट है यहाँ से 6 एम्पियर जा रही है, ये दो पार्ट में स्प्लिट होगी, ये करंट सेम रहेगी, इसमें भी I1 के बराबर आएगी करंट। तो बेटा यहां से अगर अपन देखें तो ये 6 एम्पियर करंट इसमें आ रही है, और ये टू एंड टू का इक्विवेलेंट जो है यहाँ पर वो आ जाएगा फोर ओम, और ये जो है ये टू ओम के इक्वल है, ठीक है। बाद में वापस ये सिक्स एम्पियर करंट यहां से फ्लो कर जाएगी। तो इस ब्रांच में हमें करंट फाइंड करनी है I one. तो I one की वैल्यू कितनी आएगी, करंट डिवाइडर रूल से अगर हम सॉल्व करें तो I one बराबर मेन ब्रांच वाली करंट सिक्स इंटू सामने वाला resistance two ohm upon two plus four मतलब सिक्स, इन दोनों का सम, इससे कट गया बेटा, वैल्यू कितनी आ गई टू एम्पियर। काफी सिंपल सा क्वेश्चन है ये, तो इसमें करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा बेटा, टू एम्पियर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें। देखिए, two cells of EMF 2E and E with internal resistance R1 and R2 respectively are connected in series to an external resistance capital R. The value of R at which, uh, the potential difference across the terminals of first cell becomes zero. तो ये सेल जो फर्स्ट वाला सेल आपको जो नजर आ रहा है, इसको मैं वापस ड्रॉ करूं डायग्राम को, इसका इंटरनल रेजिस्टेंस R1 है, EMF 2E है, और दूसरा जो सेल है इसका EMF E है और इसका इंटरनल रेजिस्टेंस R2 है, ठीक है। और बाहर एक्सटर्नल रेजिस्टेंस आपने कैपिटल आर कनेक्ट कर रखा है। अगर आपसे कोई करंट के बारे में पूछे सर्किट में करंट कितना होगा, तो बड़ा आसानी से आप कैलकुलेट कर सकते हो। I is equal to total EMF कितना आएगा, टू ई एंड ई दोनों सेम डायरेक्शन में ही है, सेम ऑर्डर में है, तो two E and E three E आ गया, और अपॉन में रेजिस्टेंस कितना आएगा, R one plus R two plus capital R, ये टोटल करंट आ गया बेटा। अब अगर इसके अक्रॉस टर्मिनल वोल्टेज जीरो है, फर्स्ट सेल के अक्रॉस टर्मिनल वोल्टेज अगर जीरो है तो टर्मिनल वोल्टेज होता है बेटा E minus I R, E इसका टू ई के इक्वल है, माइनस आई, आई जो है वो three E by R one plus R two plus capital R के इक्वल है, ये आई आ गया, और इनटू में आर वन, करेक्ट, इनटू में आर वन। तो यहां से देखो ई हट जाएगा, ठीक है, और बाकी इस वाले पार्ट को इधर ले जाइए और फिर इसको इधर मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो वैल्यू आ जाएगी two R one plus two R two plus two capital R. I think सही किया मैंने यहाँ पर, तो two R one plus two R two plus two capital R is equal to three R one. तो यहाँ से three R one and two R one, तो ये हमारे पास बचेगा आर वन केवल, और हमसे वैल्यू किसकी पूछी है, कैपिटल आर की वैल्यू पूछी है, राइट। कैपिटल आर की वैल्यू यहाँ से कितनी आएगी, देखिए ये आ जाएगा two R two, sorry two capital R is equal to three R one two R one, तो ये आर वन बचेगा इस तरफ, minus two R two. So capital R is equal to R one by two minus R two. ये देखिए कौन से ऑप्शन के अंदर मैच कर रहा है, ये बेटा ऑप्शन आ रहा है जी फोर्थ, तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, फोर्थ हो जाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 87 पे चलते हैं।
Okay, 87, the four arms of a Wheatstone bridge have resistances as shown in the figure. A galvanometer of 15 ohm resistance is connected across BD. Calculate the current through galvanometer when a potential difference of 10 volt is maintained across AC. तो ये 100 ओम है, ये 10 ओम है, ये 60 ओम है, ये 5 ओम है और 10 वोल्ट का आपने बैटरी लगा रखी है और गैल्वेनोमीटर जो आपको दे रखा है उसका रेजिस्टेंस आपको इवन गिवन है और वो है 15 ओम। तो इसका रेजिस्टेंस आपको 15 ओम के इक्वल है बेटा, 15 ओम के बराबर आपको दे रखी है वैल्यू इसकी, ठीक है। और हमसे ये पूछा है आ, इस गैल्वेनोमीटर जहां पे कनेक्टेड है इसमें इलेक्ट्रिक करंट कितना जाएगा, इलेक्ट्रिक करंट की वैल्यू हमसे पूछी है यहाँ पर, ठीक है। तो क्वेश्चन काफी अच्छा है ये, इस क्वेश्चन को हमें सॉल्व करना पड़ेगा और हिसाब से देखा जाए तो ये अनबैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज का क्वेश्चन है, है ना, अनबैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज का क्वेश्चन है जो कि काफी कॉम्प्लेक्स है अपने आप में। तो इसको केवीएल और केसीएल की हेल्प से बेटा आप इसको सॉल्व कर सकते हो बाकायदा। तो हम इसकी मेन इक्वेशंस लिखेंगे। तो यहां पर है जी ये 100 ओम, ये है 15 ओम, 60 ओम, 5 ओम, 10 ओम और यहां पर ये 10 वोल्ट की बैटरी लगी हुई है। तो 100, 10, 15, 60, 5, ठीक है। चलिए देखें, तो ये कुछ सर्किट है यहाँ पर और हमें इस वायर के अंदर इलेक्ट्रिक करंट, इस गैल्वेनोमीटर के अंदर इलेक्ट्रिक करंट पूछा है बेटा। ओके, देखिए, तो अगर मैं केवीएल अप्लाई करूं, यहां से इलेक्ट्रिक करंट को अज्यूम करूं, राइट, इसमें मैश मेथड भी आता है जिससे आप इक्वेशन बहुत फटाफट बना सकते हो। मैश मेथड को मैं अगर बताऊं आपको, देखो बेटा, जैसे इस, यहाँ पे लूप को फर्स्ट ऑफ ऑल देखा जाता है, जैसे ये लूप है, एक ये लूप है और एक ये लूप बना सकता हूं मैं। तो ये लूप वन, लूप वन मार्क कर दीजिए, लूप टू, लूप थ्री। लूप वन की जो करंट है वो अपन I one assume करेंगे, लूप टू की जो करंट है उसको मैं लिखूंगा आई टू, और लूप थ्री की जो करंट है मेन करंट उसको लिखूंगा मैं I three, ठीक है। तो ध्यान से देखिएगा आप, तो जो I one current है ये तीनों रेजिस्टेंस में से पास हो रही है, 100 में से, 15 में से, 60 में से। तो इन तीनों का सम कर दीजिए, मतलब 100 प्लस 60 प्लस 15 कितना आएगा, ये आ जाएगा, अ, 100 प्लस 60 प्लस 15, डायरेक्ट अगर लिखें तो ये आ जाएगा 175, राइट। तो 175 I one. पहला काम ये। फिर ये देखो इस लूप में से कोई ऐसा रेजिस्टर है जिसमें से आई टू पास हो रही है? यस, फिफ्टीन में से आई टू भी पास होगी, तो आई टू अपोजिट पास होगी तो आ जाएगा माइनस का फिफ्टीन आई टू। फिर और देखिए कि इस लूप वन में कोई ऐसा रेजिस्टेंस है जिसमें I three पास हो रही है? डेफिनेटली सिक्सटी ओम में से I three पास हो रही है, तो अपोजिट डायरेक्शन पास हो रही है, तो ये आ जाएगा माइनस का sixty I three is equal to zero. कोई बैटरी नहीं लगी हुई इस लूप में, तो बराबर ये जीरो हो गया, ठीक है। तो यहां से इसको हम कट कर सकते हैं क्या? फाइव से कट कर सकते हो आप चाहो तो। खैर हालांकि ये इक्वेशन वन बन चुकी है। लूप टू की बात करें, लूप टू में प्राइमरी जो करंट वो आई टू बेटा वो पॉजिटिव आएगी, तो इसका इस ये किस किस में से पास हो रही है? फिफ्टीन में से पास हो रही है, फाइव में से, टेन में से, फिफ्टीन प्लस फाइव हो जाएगा ट्वेंटी, ट्वेंटी प्लस टेन थर्टी, तो ये प्लस का थर्टी आई टू आ जाएगा। I one fifteen में से पास हो रही है तो वो माइनस का फिफ्टीन I one आ जाएगा, और I three five में से पास हो रही है तो माइनस का फाइव I three आ जाएगा और बराबर जीरो। ये इक्वेशन नंबर सेकंड आ चुकी है। थर्ड इक्वेशन बात करें बेटा इस लूप के लिए, तो I three किस किस में से पास हो रही है? सिक्सटी में से, फाइव में से, केवल सिक्सटी एंड फाइव, तो ये आ जाएगा प्लस का sixty five, sixty and five, sixty five I three plus का। अब I one इसमें से पास हो रही है सिक्सटी में से, तो माइनस का सिक्सटी I one, ठीक है। और आई टू बेटा इसमें से फाइव में से पास हो रही तो माइनस का फाइव आई टू। बैटरी की अगर हम बात करें, बैटरी की अगर अपन बात करें तो बैटरी देखा जाए तो लो से हाई यहाँ पे माइनस का टेन आएगा, लेकिन उधर जाएगा तो ये प्लस का टेन आ जाएगा, ठीक है। पोलरिटी के अकॉर्डिंग करंट ऐसे ही फ्लो करवाएगी ना बैटरी, तो उसके अकॉर्डिंग प्लस का टेन इधर आ जाएगा बेटा। ये तीन मेन इक्वेशंस बनी हैं, ठीक है। इसका सॉल्यूशन मैं यहाँ, यहाँ नहीं करने वाला, लेकिन इन इक्वेशंस को सॉल्व करके आपको I one and I to की वैल्यू फाइंड करनी है, ठीक है। तीन वेरिएबल है बेटा, इन तीनों को सॉल्व करके आप I one and I to की वैल्यू फाइंड कर सकते हो। और जब I one और आई टू आ जाएंगे आपके पास, तो आपसे पूछा है कि इस रेजिस्टेंस में करंट की वैल्यू कितनी है, ठीक है। आप गौर से देखना, इस रेजिस्टेंस में करंट की वैल्यू पूछिए बेटा, तो I one नीचे जा रही है और आई टू ऊपर जा रही है, तो फिफ्टीन ओम के अंदर जो करंट जाएगी which is I one minus I two. अब जो भी ज्यादा होगा, मैंने I one को ग्रेटर अज्यूम किया तो I one नीचे आई टू ऊपर, तो I one minus I two नीचे जा रही है। अगर ये वैल्यू पॉजिटिव आती है तो definitely I one minus I two नीचे जाएगी, अगर ये नेगेटिव आ रही है तो ऊपर चली जाएगी, वो प्लस माइनस का फर्क होगा, वो कोई ज्यादा नहीं होगा। तो आपको इन इक्वेशन को सॉल्व करके I one और आई टू की वैल्यू फाइंड करनी है, एंड then फिर बेटा I one minus I two करके आप करंट की वैल्यू फाइंड कर सकते हो। तो इक्वेशन थोड़ी कॉम्प्लेक्स ही है, इनको सॉल्व करना पड़ेगा बेटा, और जब सॉल्व करोगे आप तो आपके पास इसमें आंसर आएगा फर्स्ट 4.87 मिली एम्पियर। ओके, थोड़ा कैलकुलेशन है बेटा इसके अंदर, थोड़ा नहीं काफी है। चलिए क्वेश्चन नंबर 88 पे चलते हैं।
A 2 microfarad capacitor C1 is first charged to a potential difference of 10 volt using a battery. Then the battery is removed and the capacitor is connected to an uncharged capacitor C2 of 8 microfarad. The charge on C2 in equilibrium condition is in microcoulomb. तो ये भी अगेन वैसा ही सेम बार बार रिपीट हो रहा है। देखो ये क्वेश्चन इस टाइप के कॉन्सेप्ट बेस्ड कई सारे क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं JEE Main के अंदर, ठीक है। तो आप इसकी इंपॉर्टेंस को समझिए बेटा। तो आपने इसको 10 वोल्ट से कनेक्ट किया, चार्ज आ गया इसके ऊपर, और चार्ज आपको पहले ये वाला ऑफ है, ये वाला ऑन है, तो इस पे चार्ज कितना आएगा, Q बराबर C V, C two microfarad और V ten है, चलो C one और V आ जाएगा, V ten है, ये अनचार्ज था। अब आपसे पूछा जैसे ही आप इसको कंबाइन कर दोगे, कनेक्ट कर दोगे, तो जो C2 है ना इक्विलिब्रियम पे, C2 पे चार्ज कितना आएगा, तो आपको पता है कॉमन पोटेंशियल डिफरेंस कितना आता है इन दोनों पे, VC is equal to C1 V1 plus C2 V2। C2 तो है लेकिन V2 था ही नहीं इस पे, ये चार्ज नहीं था तो वो जीरो हो जाएगा, अपॉन में C1 plus C2। ये कॉमन पोटेंशियल डिफरेंस आ गया जब आप इस की को क्लोज कर दोगे, ये ओपन है लेकिन ये क्लोज है। कॉमन पोटेंशियल डिफरेंस आने के बाद C2 पे जो चार्ज होगा उस चार्ज को अगर आपको फाइंड आउट करना है C2 पे, उसको मैं Q2 लिख देता हूं, तो Q2 बराबर आ जाएगा C2 into common potential difference, V तो दोनों के क्रॉस सेम हो जाएगा ना फिर, और वो वैल्यू हमारे पास है वहां पर बेटा, तो Q2 आ जाएगा C2 into VC, VC है C1 V1 upon में C1 plus C2। तो यहां से आप इसको सॉल्व कर सकते हो बेटा बहुत फटाफट। तो C2 की वैल्यू हमारे पास है यहां पर कितनी है, C2, C2 है जी 8, C1 कितना है, C1 है जी 2 इंटू V1 कितना था 10 था, अपॉन में C1 plus C2, 8 plus 2 जो कि 10 हो जाएगा, 10 से 10 कट गया बेटा, 8 इंटू 2 आ जाएगा 16, 16 माइक्रोकुलाम इसमें फाइनल आंसर आ जाएगा। तो ये क्वेश्चन नंबर 88 है और 88 का आंसर आ जाएगा बेटा 16 माइक्रोकुलाम, ठीक है, माइक्रोकुलाम के अंदर। चलिए क्वेश्चन नंबर 89 पे चलते हैं। देखिए क्या कह रहा है आपको। In a parallel plate capacitor setup the plate area of capacitor is 2 metre square, right, and the plates are separated by 1 meter. The space between the plates are filled with a dielectric material of thickness 0.5 meter and area 2 meter square. ठीक है, तो हमसे पूछा क्या है यहां पर, हमसे पूछा है इसका CAPACITANCE कितना होगा, एप्सिलॉन नॉट इनटू में, देखो एप्सिलॉन नॉट इनटू के अंदर है और काफी सिंपल सा ये क्वेश्चन है। डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट आपको 3.2 गिवन है, तो CAPACITANCE के लिए आप क्या करोगे, simple formula, epsilon naught A upon D minus T plus T by K, simple. और एप्सिलॉन नॉट तो मल्टीप्लाई के अंदर है, तो इसका मतलब ए अपॉन में D minus T plus T minus T plus T by K वाली वैल्यू ही रखनी है हमें। तो एरिया कितना है, 2 मीटर स्क्वायर है, 2 रख दो, अपॉन में डी कितना है, सेपरेशन कितना है, 1 मीटर है, 1 रख दीजिए, माइनस, और डायलैक्ट्रिक जो मीडियम भरा है आपने थिकनेस 0.5 है तो ये 0.5 रख दीजिए, प्लस 0.5 अपॉन 3.2, 3.2 बेटा, और बाकी एप्सिलॉन नॉट मल्टीप्लाई में आ ही जाएगा। तो ये 1 माइनस 0.5, 0.5 बचेगा, 0.5 को बाहर ले आइए, ब्रैकेट के अंदर 1 प्लस 1 बाई 3.2 बचेगा, तो 3.2 प्लस 1 मतलब 4.2 अपॉन में 3.2, 3.2 ऊपर ले जाओ, इससे कट कर दो, हटा दो यहाँ से, 0.5 है तो ये एक्चुअल में देखा जाए 1 बाई टू ही है तो ये 4 हो जाएगा, 4 into thirty two by forty two बेटा। इसको अगर आप सॉल्व करो तो यहाँ से 2 से कट कर दें तो ये 21 आ जाएगा, ये आ जाएगा 16, ठीक है, तो 64 अपॉन में 21, तो ऑलमोस्ट 3 पॉइंट समथिंग वैल्यू आएगी, ठीक है। तो एग्जैक्ट जो आंसर है वो आप इसको कैलकुलेट कर सकते हो, तो लगभग वैल्यू जो है वो 3.04 के अराउंड वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। तो हाई फाई क्वेश्चन नहीं है, सिंपल सा क्वेश्चन था, सिंपल फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है बेटा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलें। The energy dissipated by a resistor is 10 millijoule in 1 second when an electric current of 2 milliampere flows through it. Yes, the resistance is, काफी सिंपल है। देखो पावर क्या होती है, आई स्क्वायर आर, और पावर क्या होती है, D H by D T होती है रेजिस्टेंस के लिए, heat loss per unit time. और ये कह रहा है energy dissipated by resistor is 10 millijoule in 1 second, मतलब 1 सेकंड में 10 मिलीजूल, इसका मतलब D H by D T actual में है क्या, 10 मिलीजूल ही तो है पर सेकंड, पर सेकंड मतलब डिवाइड में 1 है। और आई स्क्वायर आर और आई की वैल्यू 2 मिली एम्पियर दे रखा आपको, तो 2 मिली एम्पियर का स्क्वायर मतलब 4 into ten to the power minus six, squaring कर दोगे तो ये आ जाएगा, और इंटू में आर, आपसे आर की वैल्यू यहाँ पर पूछिए बेटा, तो यहाँ से आप देखिए ये इससे कट गया, ये 3 आ गया, इस तरफ चला जाएगा तो 10 और ये 3, 10,000 अपॉन में 4 इज इक्वल टू आर। और यहाँ से अगर आप 4 को डिवाइड करोगे बेटा इसमें तो आप जानते हो इसकी वैल्यू कितनी आएगी, कट करो तो ये आ जाएगा 2, ठीक है, 5 0 0। तो रेजिस्टेंस की वैल्यू कितनी आ गई, 2500 ओम या 2.5 किलो ओम, ठीक है। तो वैसे हालांकि इसमें ओम में पूछा है तो 2500 इसका आंसर आ जाएगा। चलिए next question. A wire of resistance 1 ohm has a length of 1 meter. It is stretched till its length increases by 25%. The percentage change in resistance to the nearest integer is. Resistance में परसेंटेज चेंज पूछा आपसे, वैसे हमें मालूम होना चाहिए लेंथ को इंक्रीज करोगे तो वॉल्यूम में अगर चेंज नहीं होगा तो rho is equal to L by A में एल अगर ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दूं तो rho L square by A L मतलब वॉल्यूम, इस वे से आप इसको रेजिस्टेंस को लिख सकते हो। तो रेजिस्टेंस की जो लेंथ है ना वो आपने इंक्रीज करके, वायर की जो लेंथ है वो आपने इंक्रीज करके ट्वेंटी फाइव परसेंट इंक्रीज कर दी है, राइट। मतलब एल बाय फोर और आपने प्लस में कर दिया है, तो जो न्यू लेंथ है वो L plus L by four हो जाएगा। L plus L by four बोले तो फाइव एल बाई फोर। तो फाइव एल बाई फोर हो गया, तो इसका मतलब रेजिस्टेंस जो है अब इस केस में rho five L by four, five L by four का स्क्वेयरिंग करोगे तो twenty five L square by sixteen V आ जाएगा, और rho L square by V जो है वो आर को रिप्रेजेंट करेगा, इसका मतलब twenty five by sixteen into R के इक्वल आ गया, जो नया वाला रेजिस्टेंस है। अब परसेंटेज चेंज पूछा अपन से, तो परसेंटेज चेंज आ जाएगा बेटा R dash minus R upon R into hundred. तो twenty five R by sixteen minus R करोगे तो ट्वेंटी फाइव माइनस सिक्सटीन बचेगा नाइन, ठीक है, तो नाइन आर बाई सिक्सटीन और अपॉन में आर इंटू हंड्रेड, ठीक है। तो ये आर से आर कैंसिल आउट हो जाएगा बेटा, और हमारे पास वैल्यू कितनी आ जाएगी nine by sixteen into hundred. और इसको फर्दर अगर हम सॉल्व करें तो फोर से कट कर दो, ये चार आ गया, ये ट्वेंटी फाइव आ जाएगा बेटा। ट्वेंटी फाइव इंटू नाइन करेंगे तो ये टू टू फाइव आ गया, ठीक है। Two two five by four करो, इससे डिवाइड करेंगे तो बेटा हमारे पास वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये चार से डिवाइड करो तो बीस आ गया पाँच, और ये fifty five point something fifty six percent के अराउंड लगभग वैल्यू आ जाएगी, है ना, लगभग लगभग फिफ्टी सिक्स के परसेंट के आसपास। तो करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलें। A current through a wire depends on time I equals to alpha naught t plus beta t square. Alpha naught की वैल्यू गिवन है, बीटा की वैल्यू भी गिवन है आपको। Find the charge cross through the through a section of the wire in 15 second. बेटा current I is equal to dQ by dt होता है, और हमसे चार्ज पूछा है सिंपली, तो dQ बराबर I dt हो जाएगा। एक इंटरवल के अंदर अगर आप इसको इंटीग्रेट कर दोगे तो आपके पास चार्ज भी आ जाएगा कि क्रॉस सेक्शन से कितना चार्ज फ्लो करेगा। तो charge Q is equal to I की वैल्यू आपके पास है बेटा alpha naught t, alpha naught की वैल्यू 20 है तो 20 टी प्लस बीटा की वैल्यू 8 है तो 8 टी स्क्वायर डी टी, और लिमिट लगा दोगे बेटा आप 0 से 15 सेकंड के लिए, ठीक है, क्योंकि टी वेरिएबल है यहाँ पर। तो Q is equal to यहाँ पे आ जाएगा 20 टी स्क्वायर बाई टू, तो 10 टी स्क्वायर आ गया, यहाँ पे 8 टी क्यू बाई थ्री आ जाएगा, और लिमिट लगा दोगे 0 से 15। यहां पर बस आपको टी की वैल्यू रखनी है, और जब टी की वैल्यू बेटा आप रखोगे तो हमारे पास इसकी वैल्यू आएगी इलेवन टू फाइव जीरो कुलाम, है ना, eleven thousand two hundred fifty coulomb. तो ये वैल्यू आ जाएगी, बाकी कैलकुलेशन है आ, और कुछ नहीं है बेटा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें, क्वेश्चन नंबर 93 आइए। A cell E1 of EMF 6 volt and internal resistance 2 ohm is connected with another cell E2 of EMF 4 volt and internal resistance 8 ohm as shown in the figure. The potential difference Across points X and Y is. X और वाई आपको नजर आ रहा होगा, ये इन दोनों पॉइंट के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस पूछा है और बाकी और कुछ नहीं दे रखा आपको। आपको बैटरी दे रखी है, दो सेल आपको दे रखे हैं और इनके इंटरनल रेजिस्टेंस बेटा आपको गिवन है, राइट, और कुछ नहीं दे रखा आपको। अब आपको पूछा है कि एक्स और वाई के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस कितना है। चलिए, तो ये दोनों देखा जाए तो सेल देखो इनके ऑर्डर अपोजिट हैं, पोलरिटी अपोजिट है, देखो ये इस तरफ है, ये इस तरफ है, सिक्स ये फोर, तो अपोजिट पोलरिटी है तो सिक्स माइनस फोर हो जाएगा ना इफेक्टिव जो ईएमएफ है, तो इफेक्टिव ईएमएफ फोर वोल्ट आ गया और इफेक्टिव रेजिस्टेंस जो है वो टू प्लस एट कितना आ जाएगा, टेन आ जाएगा। तो इफेक्टिव ईएमएफ फोर के इक्वल आ गया, सॉरी टू के इक्वल आ गया, नहीं ये गलत लिख दिया मैंने। इफेक्टिव ईएमएफ कितना आएगा, सिक्स माइनस फोर मतलब टू, और इफेक्टिव रेजिस्टेंस कितना आ गया, टू प्लस एट मतलब टेन, सीरीज में है ना, तो इसका मतलब जो करंट है वो जीरो पॉइंट टू एम्पियर आ गया। ये मैंने करंट ही निकाली बेटा इस सर्किट के अंदर, ये फोर वोल्ट है, सिक्स वोल्ट है, तो ऑब्वियसली सिक्स वाले के कारण ही करंट ऐसे फ्लो करेगी, तो करंट कुछ ऐसे जा रही है, सही बनाया मैंने, तो करंट की वैल्यू जीरो पॉइंट टू एम्पियर आ चुकी है। अब मुझे एक्स और वाई के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है बेटा, तो इस डायग्राम को प्रॉपरली मैं ड्रॉ करूं, देखो ये फोर वोल्ट और इसका इंटरनल रेजिस्टेंस एट ओम है, यहाँ पे बना दिया मैंने, ये पॉइंट है एक्स, ये पॉइंट है वाई, और जो करंट है बेटा इस सर्किट में ऐसे जा रही है, आई की वैल्यू हमें मालूम है जीरो पॉइंट टू एम्पियर। तो अब हम कैलकुलेट करेंगे V X minus V Y, तो V X minus V Y is equal to, ध्यान से देखना, this minus this, तो करंट की मैं अपोजिट जा रहा हूं, अपोजिट जाऊंगा तो करंट की वैल्यू जीरो पॉइंट टू, तो जीरो पॉइंट टू इंटू में एट, अपोजिट जा रहा हूं तो ये माइनस में आएगा, माइनस का जीरो पॉइंट एट इंटू में टू, फिर अगेन मैं लो से हाई पे जा रहा हूं, लो से हाई पे जाऊंगा तो माइनस का फोर, समझ में आई ना बात। तो यहां पर अपोजिट जा रहा हूं जीरो पॉइंट टू इंटू में एट, यहाँ पे भी अपोजिट जा रहा हूं माइनस का फोर, तो यहाँ पे पॉइंट टू इंटू एट आ जाएगा वन पॉइंट सिक्स, माइनस का और माइनस का फोर, माइनस का फोर एंड माइनस का वन पॉइंट सिक्स कितना आ जाएगा बेटा, माइनस का फोर एंड माइनस का वन पॉइंट सिक्स, तो ये आ जाएगा माइनस का फाइव पॉइंट सिक्स वोल्ट। कोई दिक्कत नहीं है, प्लस में वैल्यू दे रखी है क्योंकि सारी वैल्यू प्लस में दे रखी है तो कोई इशू नहीं है, तो इसने मोड ले लिया है या V Y minus V X पूछ लिया है और कोई इसमें दिक्कत है नहीं बेटा, ठीक है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, थर्ड हो जाएगा फाइव पॉइंट सिक्स। ओके ओके बेटा, तो ये था आपका पार्ट टू जिसमें हमने कैपेसिटर और CRENT ELECTRICITY वाले पार्ट को कवर किया। और आपने अगर ऑब्जर्व किया है कि JEE Mains में क्वेश्चन जो हैं वो मोस्टली uh, देखा जाए तो उनमें कैलकुलेशन जरूर आती है, है ना, है ना। तो कैलकुलेशन वाला पार्ट आपका डेफिनेटली स्ट्रांग होना चाहिए बेटा। अच्छी है कैलकुलेशन तो आप क्वेश्चन को काफी हद तक बहुत जल्दी कर जाओगे, तो जिसकी कैलकुलेशन थोड़ी वीक है तो वहां पर समस्या हो सकती है बेटा। तो प्लीज आप अपनी कैलकुलेशन को थोड़ा सुधारिए। उसके अलावा अगर आपने गौर किया हो तो जो कैपेसिटर्स पैरेलल के अंदर दो कैपेसिटर को आपने जब ज्वाइन किया तो एनर्जी लॉस कितना होता है, कॉमन पोटेंशियल डिफरेंस कितना होता है, कैपेसिटर पे चार्ज कितना आता है, उस टाइप के क्वेश्चन बहुत बार आए हैं, रिपीट हुए हैं।
कलर कोडिंग की बात करें उस पर भी क्वेश्चंस कई बार आ चुके हैं, ठीक है। तो इस इन पार्ट को, इन क्वेश्चंस को आपको छोड़ना नहीं है, क्योंकि एनसीईआरटी में भी प्रॉपरली ये मेंशन है ये आर्टिकल, तो इस पे क्वेश्चंस ज़्यादा आते हैं बेटा, क्योंकि एनटीए जो है वो इन, अ, एनसीईआरटी को जो है ज़्यादा प्रेफर करता है, उसके आर्टिकल्स को या उन पर बेस्ड जो क्वेश्चंस है उनको ज़्यादा वो इंपॉर्टेंस देता है, ठीक है। तो आप मेहनत करते रहिए, अच्छे से पढ़ाई कीजिए। Okay, thank you.